Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस Video लेक्चर से एक नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं, Class 8 Civics का चैप्टर, चैप्टर है Judiciary. जी हाँ, बड़ा इंटरेस्टिंग चैप्टर है ये भी। इसमें आपको क्या जानने को मिलेगा पूरे जुडिशियल सेटअप के बारे में। जुडिशियल सेटअप क्या होता है ये भी एक डाउट है। देखिए, तो यह जो Video लेक्चर है ये एक बेसिक इंट्रोडक्टरी Video लेक्चर है, जिसमें हम आपको क्या बताएंगे कि चैप्टर में क्या-क्या सारी चीजें हैं, कौन-कौन से टॉपिक्स हैं, हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। ठीक है, तो एक, एक मतलब जिस तरह से हम हर चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले एक इंट्रोडक्टरी Video देखते हैं जिसमें एक थीम समझने की कोशिश करते हैं कि what the chapter is all about, ठीक है, बेसिक क्रक्स क्या है चैप्टर के, वो सारी चीजें मैं आपको इस Video लेक्चर में बताने वाला हूं। तो judiciary, what do you understand by this term? इस टर्म से क्या समझ में आता है judiciary से? जैसे आपने स्टार्टिंग चैप्टर्स में इसी साल Civics में पढ़ा है, क्या आपने लेजिस्लेचर के बारे में पढ़ा, ठीक है, एग्जीक्यूटिव के बारे में आपने सुना होगा, पढ़ा होगा। तो एग्जीक्यूटिव क्या होते हैं? जो लॉज को एग्जीक्यूट करते हैं, ठीक है। लेजिस्लेचर कौन होते हैं? जो लॉज को बनाते हैं। एग्जाम्पल अब आप मुझे बताओगे, चलो ठीक है, एक होमवर्क देते हैं आपको इंटरेस्टिंग सा, कमेंट सेक्शन में आपको बताना है कि लेजिस्लेचर कौन होते हैं, तो लेजिस्ल-, जो कुछ लेजिस्लेचर्स के नाम बताना है आपको कमेंट सेक्शन में, और एग्जीक्यूटिव कौन होते हैं तो एक दो एग्जीक्यूटिव के नाम बताना है आपको कमेंट सेक्शन में, ठीक है। ये आपका होमवर्क हो गया आज का, क्लियर। तो अब देखिए क्या है judiciary जो है, तो judiciary अगर हम बात करते हैं तो judiciary क्या है, जो तीसरा, अम, अ, ऑर्गन ऑफ गवर्नमेंट है, ठीक है, जिसमें सारे कोर्ट्स वगैरह जो आते हैं। आपको ध्यान रखना है, अगर judiciary में कोर्ट्स आते हैं तो J for judiciary, J for जज, ठीक है। तो जज जो होते हैं, जो जजमेंट देते हैं ना, तो जो पूरा court, supreme court, high court, lawyers, जज, ये वाला जो सेगमेंट है, जो ये पूरा का पूरा ऑर्गन है हमारी गवर्नमेंट का, वो judiciary में आता है। आ गया समझ में? अब जैसे आपको पता है पिछले चैप्टर में हम पढ़ के आए हैं अंडरस्टैंडिंग लॉज में कि we have rule of law, हमारे यहाँ रूल ऑफ लॉ का कंसेप्ट है। रूल ऑफ लॉ का कंसेप्ट है मतलब क्या है कि हमारे यहाँ लॉ को सबसे ऊपर माना गया है, ठीक है, लॉ मेकर्स को नहीं माना है। लॉ मेकर्स लॉ के बाद में आते हैं, जो कानून है उस हिसाब से चीजें चलेगी, लोगों के हिसाब से कानून नहीं चलेगा, ठीक है। अब देखो, बोल सकते हो चलो ठीक है कानून के हिसाब से चीजें पड़ेगी, अ, चलेगी पूरी, लेकिन इंसान अगर माने ही ना लॉ को तो फिर लॉ की कैसे चलेगी? लॉ कोई इंसान तो है नहीं, समझ रहे हो इस चीज को, लॉ कोई इंसान तो है नहीं जो अपना प्रोटेक्शन खुद कर लेगा, ठीक है, उसे प्रोटेक्शन की भी जरूरत है। हम सारी चीजें लॉ के हिसाब से चलाएंगे, लेकिन लॉ के हिसाब से चले ये इंश्योर कौन करेगा, कौन ये तय करेगा कि चीजें व्यवस्थित रूल ऑफ लॉ के हिसाब से चले? तो वहां पे judiciary एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, ठीक है, to ensure this rule of law, rule of law को इंश्योर करने के लिए कि हाँ ऑन ग्राउंड इसे प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट किया जा सके कि लॉ को सुपीरियर माना जाए, नॉट द लॉ मेकर्स। तो इस चीज को इंश्योर करने के लिए we have a judicial system, एक पूरा का पूरा जो सिस्टम जिसमें जज, लॉयर, ठीक है, कोर्ट्स, ये सारी चीजें आती है, वो जुडिशियल सिस्टम है that consist of the mechanism of courts that a citizen can approach when a law is violated. तो रूल ऑफ लॉ में क्या होगा कि आपका लॉ सबसे ऊपर है और आपका लॉ वायलेट हो रहा है तो उसे रीएनफोर्स करने के लिए कौन ये इंश्योर करेगा कि आपके लॉज वायलेट ना हो, लोग किसके पास जाएंगे अगर लॉज वायलेट होंगे तो, तो उस पूरे के पूरी चीज, उन, इन सारी चीजों को इंश्योर करने के लिए एक जुडिशियल सिस्टम है, ठीक है, Which consist of the mechanism of courts that a citizen can approach. तो यहाँ पे कोर्ट्स होते हैं जहाँ पे सिटीजन्स जा सकते हैं अपने लॉज अगर वायलेट हो रहे हैं तो, when the laws is violated, ठीक है, when the law is violated. I hope आपको एक थीम समझ में आई है Judiciary की। यही बेसिक इंट्रोडक्टरी थीम है, आपकी बुक में भी यही दिया गया है कि किस तरह से Judiciary काम करती है, Judiciary है क्या चीज, आया समझ में। Judiciary plays a crucial role in functioning of India's democracy, clear है। और Judiciary डेमोक्रेसी, जैसे हम बोलते हैं ना, डेमोक्रेसी के पिलर्स होते हैं अलग अलग, मीडिया एक पिलर होता है, एक एग्जीक्यूटिव होता है, एक लेजिस्लेचर होता है, तो वैसे ही Judiciary भी एक बहुत इंपॉर्टेंट पिलर है। क्यों? अगर Judiciary नहीं होगी, सोचना दो मिनट के लिए, तो लॉज तो होंगे, लॉ बनाने वाले भी होंगे, लॉ इंप्लीमेंट करने वाले भी होंगे, लेकिन वो अगर सही तरह से नहीं चल रहे होंगे तो कोई देखने वाला नहीं होगा। तो यहाँ पे गार्जियन का काम करती है Judiciary, ठीक है। कॉन्स्टिट्यूशन को देखती है कि हाँ कॉन्स्टिट्यूशन है तो वो वैसा ही रहे, सही तरह से इंटरप्रेट करके देती है कॉन्स्टिट्यूशन को Judiciary. Judiciary बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, सारी चीजें इंपॉर्टेंट है, उनमें Judiciary भी बहुत इंपॉर्टेंट है देश में डेमोक्रेसी को सक्सेसफुली चलाने के लिए। फाइन। अब देखिए क्या है, ये सुप्रीम कोर्ट की हमारी फोटो, प्यारा सा सुप्रीम कोर्ट, ठीक है, कहां पे, किस सिटी में, ये भी बताना आप मुझे। अब अगर बात करते हैं कि हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं इस चैप्टर में, क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, तो देखो what we are going to study in this chapter, इसमें समझना चीजें। तो what is the role of the judiciary, judiciary का काम क्या होता है, Next Video लेक्चर में अच्छी तरह से पढ़ेंगे। What is the role of judiciary, what is an independent judiciary, judiciary की इंडिपेंडेंस बहुत ज्यादा जरूरी है, क्यों जरूरी है यह भी बताऊंगा, कैसे काम करती है, इंडिपेंडेंट Judiciary होती क्या है, सारी चीजें इस Video लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। What is the structure of courts in India, अगर इंडिया में कोर्ट्स हैं तो कोर्ट्स का स्ट्रक्चर कैसा है, कैसे हैं कोर्ट्स, कौन कौन से कोर्ट्स हैं, सुप्रीम कोर्ट तो सुना है, हाई कोर्ट सुना है, सबऑर्डिनेट कोर्ट सुना है आपने, तो वो सारे समझाने वाला हूं आपको मैं, ठीक है। फिर क्या है, what are the different branches of legal system, legal system में अलग अलग ब्रांचेस कौन कौन सी होती है, कैसे चीजें चलती है, वो भी हम डिस्कस करेंगे। फिर does everyone have access to the courts, अब देखो हमने देखा कि कोर्ट्स क्यों है, Judiciary क्यों है, अभी आपको मैंने बताया था, ताकि किसी इंडिविजुअल के राइट्स अगर वायलेट हो रहे तो Judiciary में जा सके, अपने राइट्स रिस्टोर करवाने के लिए अप्रोच कर सके। तो क्या वो does everyone have access to the courts, ठीक है, क्या हर इंसान जा सकता है, is he और she in reality having the power, having the access to reach to the courts. तो हम उस इशू को डिस्कस करेंगे, पीआईएल समझेंगे क्या होती है, ठीक है। पीआईएल के बाद में Olga Tellis versus Bombay municipal corporation एक बहुत अच्छा केस स्टडी है, जैसे एक, एक केस है, रियल लाइफ केस, उसके बारे में हम देखेंगे, उससे क्या आउटकम निकल के आया वो समझेंगे। फाइन, तो ये सारे टॉपिक्स होने वाले हैं और लास्ट में एनसीईआरटी सॉल्यूशंस डिस्कस करेंगे कि एनसीईआरटी जो क्वेश्चंस हैं वो क्वेश्चंस आपके पास है, उनके आंसर्स मेरे पास है, तो उनके आंसर्स हम डिस्कस करने वाले हैं। तो ये सारा एक कॉम्पैक्ट चैप्टर है, इसमें ये सारी चीजें पढ़ने वाले हैं। I hope आपको समझ में आया। एक बेसिक इंट्रोडक्टरी Video था, मैंने आपको सारी इंफॉर्मेशन दे दी है चैप्टर के बारे में। Next Video लेक्चर से स्टार्ट करते हैं what is the role of judiciary के साथ में। फाइन, किसी प्रकार के डाउट हैं तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains.
इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे what is the role of the judiciary, judiciary का क्या काम होता है ये हम पढ़ने वाले हैं। पिछले वीडियो में हमने क्या पढ़ा था? पिछले वीडियो में हम लोगों ने बेसिक सी एक आउटलाइन डिस्कस करी थी किस बारे में, कि चैप्टर में क्या-क्या टॉपिक्स हैं, क्या-क्या चीजें हम पढ़ने वाले हैं। फाइन। अब देखिए, अब जब हम अगर बात करते हैं कि Judiciary का क्या काम होता है, तो आपको यह भी समझ में आता है कि Judiciary जो है तो वो क्या है, तो पूरा का पूरा जो जुडिशियल सिस्टम है जिसमें जज हैं, कोर्ट है, लॉयर्स हैं, सारे लोग हैं, ठीक है, जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशनल वैल्यूज को अपहोल्ड करके रखते हैं, या फिर कह सकते हैं कि जो लोग हैं, अगर लोगों के राइट्स वायलेट होते हैं, रूल ऑफ लॉ जो है उसे एनफोर्स करने में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है Judiciary, ठीक है। तो अब आप सिर्फ ये नहीं लिख सकते हो कि it plays a very important role in enforcing rule of law. हम फंक्शंस देखते हैं कि क्या-क्या काम किया जाता है Judiciary के द्वारा, ठीक है। तो व्हाट डू यू थिंक, तुम्हें क्या-क्या लगता है क्या-क्या किया जा सकता होगा? सोचो दो मिनट के लिए, रैंडम थॉट्स आने दो बस। सवाल सुना, सवाल सुनते से आपके मन में क्या विचार आए वो बताओ। Judiciary, तो अब आप बोलोगे हाँ यार मुझे पता है कि जब मूवीज में देखा है क्या, दो लोगों के बीच में अगर कंफ्लिक्ट हो जाता है तो काम करती है Judiciary, ठीक है। कंफ्लिक्ट हो जाता है, मर्डर हो जाता है तो भी जाती है, और उसके बाद में किसी ने किसी की मुर्गी चुरा ली, प्रॉपर्टी चुरा ली तो भी Judiciary के आ, मतलब Judiciary का एक इंपॉर्टेंट रोल आता है। तो बस सोचो रैंडम, तो कहीं ना कहीं कंफ्लिक्ट रेजोल्यूशन एक इंपॉर्टेंट पार्ट होता होगा, ठीक है। और इस तरह से आपके आंसर बिल्डअप होते हैं। देखिए कंफ्लिक्ट डिस्प्यूट रेजोल्यूशन तो आ गया, एक आंसर में पॉइंट है, ठीक है। ऐसे समझना है चीजों को। तो अब देखो क्या है, courts take decisions on a very large number of issues, ठीक है। अगर आप बात करते हो what is the role of judiciary, तो courts take decisions on very large number of issue, एक नहीं दो नहीं बहुत सारे इश्यूज पे कोर्ट डिसीजन लेता है, ठीक है। तो सबसे पहला काम क्या रहता है, वो होता है डिस्प्यूट रेजोल्यूशन। डिस्प्यूट रेजोल्यूशन मतलब क्या है कि दो लोगों के बीच में अगर विवाद है, डिस्प्यूट है, तो उस डिस्प्यूट को रिजॉल्व करवाने का काम होता है किसका, Judiciary का। डिस्प्यूट रेजोल्यूशन पहला। The judicial system provides a mechanism for resolving disputes between citizens, ठीक है। अब देखो डिस्प्यूट किस किस के बीच में, बिटवीन सिटीजन्स, आपके बीच में और मेरे बीच में डिस्प्यूट हो जाए, नहीं होना चाहिए, हो गया मान लो, तो क्या होगा कि हम किसके पास जाएंगे, Judiciary के पास में, तो ये हमारे बीच के डिस्प्यूट रिजोल्व करवाती है, ठीक है। Between citizens and the government, अब मेरे बीच में और गवर्नमेंट के बीच में अगर डिस्प्यूट हो गया, गवर्नमेंट ने मान लो मेरी प्रॉपर्टी पे कब्जा कर लिया, कुछ भी कर लिया, ठीक है, तो क्योंकि गवर्नमेंट सबसे ज्यादा पावरफुल होती है, देश में सबसे ज्यादा पावरफुल कौन, गवर्नमेंट, क्योंकि गवर्नमेंट के पास में पूरी की पूरी रिसोर्सेज हैं, पूरे के पूरे क्या है, आ, मतलब देखा जाए तो पूरे का पूरा सेटअप गवर्नमेंट के पास में होता है, तो गवर्नमेंट से ज्यादा पावरफुल कोई नहीं होता देश में। तो गवर्नमेंट से लोगों को बचाने के लिए Judiciary होती है, ठीक है। गवर्नमेंट और सिटीजन्स के बीच में डिस्प्यूट्स होते हैं अगर, तो उसे रिसॉल्व करने का काम करती है Judiciary, ठीक है। Between citizens and the government हो गया। अब क्या है अगला, between two state governments and between the centre and state government. दो स्टेट गवर्नमेंट लड़ लिए, राजस्थान और मध्य प्रदेश, तो अब क्या होगा, वो दोनों किसके पास जाएंगे, तो दोनों जाएंगे सुप्रीम कोर्ट के पास में, ठीक है। अब स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट की लड़ाई होगी, राजस्थान और दिल्ली गवर्नमेंट की लड़ाई होगी, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट की, तो क्या होगा, तो किसके पास जाएंगे वो, सुप्रीम कोर्ट के पास। तो इस तरह से dispute resolution is one of the Most important work, one of the most important role of judiciary, judiciary के द्वारा जो परफॉर्म किया जाता है, उसमें कितनी सारी चीजें थी वो सारी हमने आपको बताई, ठीक है। अब क्या है, दूसरा पॉइंट आता है जुडिशियल रिव्यू। Judiciary जो करती है, तो Judiciary का एक इंपॉर्टेंट फंक्शन, एक इंपॉर्टेंट रोल क्या है, जुडिशियल रिव्यू देना। जुडिशियल रिव्यू क्या होता है, मतलब जो भी जजमेंट्स आए उन्हें फिर से रिव्यू करना, या फिर जो भी लॉ बनाए तो उन लॉ को देखना कि मतलब Judiciary क्या करेगी, उस लॉ को रिव्यू करेगी, इसीलिए जुडिशियल रिव्यू कहलाया कि ये लॉ सही है या नहीं है, कहीं अनपॉपुलर तो नहीं है, कहीं कंट्रोवर्शियल तो नहीं है, कहीं आ, आ, क्या कह सकते हैं कि रॉन्ग इंटेंट के साथ में तो नहीं बनाया है, ठीक है। जुडिशियल रिव्यू क्या है, judiciary also has the power to strike down particular laws passed by the parliament if it believes that these are a violation of basic structure of the constitution. अगर मान लो कोई लॉ है, वो लॉ क्या है, कॉन्स्टिट्यूशन का बेसिक स्ट्रक्चर जो है उसका वायलेशन करता है। बेसिक स्ट्रक्चर जैसे हमने फ्रीडम, इक्वालिटी, इन सारी चीजों की बात करी, फंडामेंटल राइट्स की बात करी है, और कोई लॉ आता है जो इन सारी चीजों को वायलेट करता है, तो वो क्या हो गया, जुडिशियल रिव्यू के परव्यू में जाएगा और उस हिसाब से Judiciary देखेगी कि यार ये लॉ तो आपके बेसिक स्ट्रक्चर जो कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स ने सोच के बनाया था कॉन्स्टिट्यूशन, उसके अगेंस्ट में, हटाओ ये लॉ को, ठीक है। तो उस तरह से क्या है, जुडिशियल रिव्यू में Judiciary के पास में ये भी पावर होती है, ये उसका फंक्शन होता है कि वो देखे कि लॉज जो बने वो सही बने या नहीं बने, अगर गलत बने तो उन्हें हटाए, ठीक। फिर क्या है, upholding the laws and enforcing fundamental rights, ये एक इंपॉर्टेंट फंक्शन हो गया। क्या कि Judiciary क्या करती है, वो आपके फंडामेंटल राइट्स को अपहोल्ड करके रखती है। जैसे मैंने बताया सबसे पावरफुल स्टेट है, अगर मान लो गवर्नमेंट ही आपके फंडामेंटल राइट्स को वायलेट कर देती है, गवर्नमेंट क्या करती है, गवर्नमेंट आपको सही हेल्थ केयर फैसिलिटी प्रोवाइड नहीं कर रही, गवर्नमेंट ने बोल दिया कि अपने अपने हिसाब से देख लो, तो आपके तो फंडामेंटल राइट है राइट टू लाइफ के अंदर, ठीक है। राइट टू लाइफ के अंदर आपका फंडामेंटल राइट है कि आपको जीने का अधिकार है, तो जीने का मतलब ये नहीं सिर्फ कि दो वक्त का खाना खा लो और जी लो, आपको प्रॉपर एजुकेशन मिलना चाहिए, आपका प्रॉपर डेवलपमेंट होना चाहिए, प्रॉपर हेल्थ केयर फैसिलिटी मिलना चाहिए, सारी चीजें होना चाहिए। तो यहां पे क्या है, यहां पे वही चीज बताई गई है कि Judiciary ये काम करेगी, judiciary will uphold the laws and enforce and would enforce your fundamental rights. अगर फंडामेंटल राइट्स वायलेट हो रहे तो उन्हें एनफोर्स करेगी। Every citizen, every citizen of India can approach the Supreme Court और High Court if they believe that their fundamental rights have been violated. अगर आपको ऐसा लगता है कि आपके फंडामेंटल राइट्स वायलेट हो रहे हैं, तो आप किसके पास जाओगे, गवर्नमेंट के पास। हो सकता है गवर्नमेंट ही आपके फंडामेंटल राइट्स वायलेट कर रही हो, ठीक है। तो आप कहां जाओगे, सीधे जाना सुप्रीम कोर्ट के पास में कि हाँ मेरे फंडामेंटल राइट्स वायलेट हुए, और ये रिस्पॉन्सिबिलिटी, ये रोल है Judiciary का कि वो आपके फंडामेंटल राइट्स को रिस्टोर करें, ठीक है। ये सारा सब कुछ हमने पढ़ा कि what are the different roles of the judiciary. Clear है। अब जैसे कि एक एग्जांपल दिया है यहाँ पे, पश्चिम बंगाल मजदूर समिति versus state of West Bengal 1996।
ये चीज आपने सेवंथ क्लास में पढ़ी थी। अभी मनी मन सोच रहे होंगे कि सर ये इस क्लास का तो याद रहता नहीं है, एट्थ का, अब आप सेवंथ का पूछ रहे हो, ठीक है। तो मुझे पता है, इसीलिए फिर से दोहरा देते हैं। जैसे आपने ये स्टोरी अगर आपको ध्यान हो तो हाकिम शेख जो थे वो ट्रेन में से गिर जाते हैं, उनका सिर फूट जाता है, फिर उनको गवर्नमेंट हॉस्पिटल में ले जाते हैं, तो गवर्नमेंट हॉस्पिटल में सही इलाज नहीं हो पाता है, ठीक है। तो इस तरह से उनको एक, एक हॉस्पिटल दो हॉस्पिटल घूमते रहते हैं, उनका बहुत सारा ब्लड लॉस हो जाता है, फिर अल्टीमेटली उन्हें प्राइवेट हॉस्पिटल में डालना पड़ता है, तब जाके जान बचती है। अब सही होने पे क्या होता है कि जो मजदूर समिति है, जो मजदूर संघ था, तो उन्होंने क्या किया, हाकिम शेख के बिहाफ पे कोर्ट में केस फाइल कर दिया कि ये गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी की किसी की जान जा रही तो गवर्नमेंट उसकी देख रेख करे, ठीक है। तो राइट टू लाइफ आर्टिकल 21 के अंदर क्या होता है, गवर्नमेंट ये डिक्लेयर करती है, सुप्रीम कोर्ट ये डिक्लेयर करता है क्या कि जो वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट है तो वो कंपनसेशन पे करेगी और ये इंश्योर करे कि प्राइमरी लेवल पे हेल्थ केयर फैसिलिटीज को इंप्रूव किया जाए। तो फंडामेंटल राइट वॉलेट होंगे तो गवर्नमेंट आपका पूरा पूरा ध्यान रखेगी, ठीक है। ये एग्जांपल से हमने आपको बताया। तो I hope आपको तीनों टॉपिक समझ में आए क्या काम करती है Judiciary. अब जैसे अगर देखें तो एपेक्स कोर्ट कौन सा है, सबसे ऊपर कोर्ट कौन सा है हमारी कंट्री का, सुप्रीम कोर्ट। कहां है? दिल्ली में इस समय। क्या हमेशा से दिल्ली में था? नहीं, पहले कलकत्ता में था, ठीक है, फिर शिफ्ट होके दिल्ली में आता है, लेकिन उसका जो आ, नाम था या फिर जो फंक्शनिंग करने का तरीका था वो अलग था। समझाता हूं देखो कैसे। तो the Supreme Court was established on 26 जनवरी 1950। इस दिन हम क्या मनाते हैं? Republic day. तो जी हाँ, जिस दिन रिपब्लिक डे मनाया जाता है उसी दिन सुप्रीम कोर्ट ने भी स्टैब्लिश किया गया था, और इसके दो दिन बाद सुप्रीम कोर्ट ने अपना पहला केस लिया था 28 जनवरी को 1950, ठीक है। The day India became a republic like its predecessor the Federal Court of India 1937-1949, ठीक है। तो सुप्रीम कोर्ट से पहले जो उसका प्रीडिसेसर था वो ये कौन था? फेडरल कोर्ट ऑफ इंडिया, ठीक है। तो फेडरल कोर्ट ऑफ इंडिया जो होता है प्रिंसली हाउस ऑफ चैम्बर, यहाँ पे अगर जैसे देखेंगे तो it was earlier located in the chamber of princes, ठीक है। चैम्बर ऑफ प्रिंसेस मतलब पार्लियामेंट में जो चैम्बर ऑफ प्रिंसेस था, जो प्रिंसली हाउस थे, ठीक है, राजा रजवाड़े, तो वहां पे पहले फेडरल कोर्ट ऑफ इंडिया की मीटिंग होती थी, ठीक है। फिर क्या होता है कि 37 से 49 तक वहां चलता रहा काम, फिर 1950 में 26 जनवरी को सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया बना दिया गया, ठीक है। और सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया जो आज की उसकी प्रेजेंट बिल्डिंग है ना, वहां कब से लग रहा है सुप्रीम कोर्ट? तो 1958 से। तो it move to its present building on Mathura Road in New Delhi in 1958। 1958 में मथुरा रोड पे जो आज जहां पे सुप्रीम कोर्ट है वहां पहुंच गया, ठीक है। तो ये सारी कहानी मैंने आपको बताई किस बारे में, what is the role of judiciary के बारे में। Next Video लेक्चर में हम आपके चैप्टर का नेक्स्ट टॉपिक जो है उसे डिस्कस करने वाले हैं। I hope यहां तक चीजें समझ में आई है। किसी प्रकार का डाउट है तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस Video में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस Video में हम पढ़ेंगे what is an independent judiciary. जी हाँ, इस सवाल से पहले आपके मन में एक सवाल आया होगा, why we need an independent judiciary. Independence होती क्या है? इंडिपेंडेंस तो पता है आप सभी लोगों को, इंडिपेंडेंस यानी आजादी, ठीक है। अब Judiciary को भी आजादी की जरूरत है, Judiciary को किसने गुलाम बना लिया, ठीक है। तो तरह तरह के सवाल आए होंगे आपके मन में इस इंडिपेंडेंट Judiciary को, इस शब्द को सुनते से आपके मन में तरह तरह के सवाल आएंगे कि इंडिपेंडेंट Judiciary क्या है, क्यों जरूरी है, कैसे इंश्योर की जा सकती है, तरह तरह के सवाल। सारे सवालों का जवाब एक ही वीडियो लेक्चर में लेके जाइएगा, ठीक है। तो अब देखिए क्या है यहाँ पे, impartiality of जज and judiciary is most important. जज और Judiciary, जो पूरा जुडिशियल सेटअप है, इन लोगों की इंपार्शियलिटी बहुत ज्यादा जरूरी है। इंपार्शियलिटी क्या होती है? What do you mean by impartiality? तो impartiality is a situation when you are not giving favours to anyone, ठीक है, किसी को भी फेवर नहीं दे रहे हो आप, आप क्या कर रहे हो, बिना किसी भेदभाव के सभी को समान नजरों से देख रहे हो, तब आप इंपार्शियल रहोगे। जैसे मैं अगर मान लो स्पोर्ट्स टीचर हूं, काश हो जाता, ठीक है, तो स्पोर्ट्स टीचर हूं और अगर मैं मुझे टीम सेलेक्ट करना है तो मैं ये, ये नहीं देखूंगा कि मेरे दोस्त का बेटा है या दोस्त की बेटी है, मैं सभी को देखूंगा कि कौन कैसे खेलता है और एक इंपार्शियल वे में उन्हें टीम में लूंगा। तो वो क्या हो गया, वो एक इंपार्शियलिटी का एक एग्जांपल दिया मैंने आपको, ठीक है। अब क्या है कि impartiality of जज and judiciary is most important. देखो यहां पे समझने वाली चीज है, जज और Judiciary क्या करने वाले हैं, ये लोग मिलकर जजमेंट्स देने वाले हैं, ये बताएंगे कि क्या सही है क्या गलत है, और क्या सही है क्या गलत बताते समय अगर ये किसी भी तरह से पार्शियल होते हैं तो क्या होगा, तो प्रॉब्लम बहुत बड़ी हो सकती है, तो Judiciary का आप गला घोट दोगे। एग्जाम्पल देते हैं, एक एग्जाम्पल से समझते हैं। मान लीजिए एक पॉलिटिशियन है, एक पॉलिटिशियन ने क्या करके रखा है, एक जज को, एक जज और एक पॉलिटिशियन के क्या है रिलेशन है, कैसे रिलेशन है कि वो जज ने उस जज को पॉलिटिशियन ने अपॉइंट करा है, ठीक है। तो अब क्या होने वाला, अब ये होने वाली सिंपल सी चीज है कि अगर वो उस पॉलिटिशियन के ऊपर किसी प्रकार का केस लगता है, केस जाता है जज के सामने, तो कोर्ट में जज दिखती बात है उस पॉलिटिशियन को बचाने की कोशिश करेगा। तो यहां पे क्या देखने को मिल रहा है कि यहां पे एक पार्शियल जज, पार्शियल जुडिशियल सिस्टम देखने को मिल रहा है, which is in favour of that politician, ठीक। अब हमें क्या चाहिए, इंपार्शियलिटी चाहिए। तो इंपार्शियलिटी इंश्योर कैसे की जाए कि कोई भी जज और कोई भी पॉलिटिशियन का आपस में कोई इंटरडिपेंडेंस ना रहे, कोई पॉलिटिशियन, कोई लीडर, कोई मिनिस्टर, कोई प्राइम मिनिस्टर, कोई चीफ मिनिस्टर, कोई भी किसी भी प्रकार से जज को कोई फेवर ना दे सके, ठीक है, ना जज ले सके। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, how can we ensure this, ये पार्शियलिटी, वो जो इंपार्शियलिटी उसे इंश्योर कैसे किया जा सकता है, तो by granting independence to it. Independence किसको, ठीक है, तो इंडिपेंडेंस Judiciary को। तो what is an independent judiciary, मैंने बताया आपको कि Judiciary अपने आप में सशक्त रहे, ठीक है, और वो क्यों जरूरी है, ताकि किसी भी प्रकार से पार्शियल ना हो जज और Judiciary, ठीक है। तो how can we ensure the impartiality of जज एंड Judiciary, तो by granting independence to it. अब इंडिपेंडेंस कैसे दोगे, हाउ, तो ये भी समझो, बाय सेपरेशन ऑफ पावर, ठीक है। बहुत सारे शब्द एक के बाद में एक बॉम्बार्ड हो गए आपके ऊपर, अब रिलेट करने की कोशिश करना। सेपरेशन ऑफ पावर में क्या है कि आपने पावर सेपरेट कर दी है, एग्जीक्यूटिव की जो पावर रहेगी वो लॉज को एग्जीक्यूट करना, लेजिस्लेचर की जो पावर रहेगी वो लॉज को बनाना, Judiciary की जो पावर रहेगी तो वो देखेगी कि जो लॉज बने, जो लॉज का एग्जीक्यूशन हो रहा है कहीं वो गलत तरह से तो नहीं हो रहा है, लोगों के साथ गलत तो नहीं हो रहा है, लोगों के फंडामेंटल राइट्स तो वायलेट नहीं हो रहे हैं। इन सारी चीजों को देखने का गार्जियन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन का काम करेगी Judiciary. पावर तीनों की सेपरेट कर दी आपने, तीनों ऑर्गन्स की। अब जब तीनों ऑर्गन्स की पावर सेपरेट कर दी तो अब ऐसा रहता है ना कि तीन भाई है घर में, तीनों को आपने अलग अलग बिजनेस दे दिए हैं, तो अब तीनों आपस में लड़ेंगे क्या? नहीं, तीनों इंडिपेंडेंट हो गए अपने अपना। तो वही चीज यहां पे हुई है कि by granting independence to it, तो by separating power you are granting independence to judiciary. और जब आप इंडिपेंडेंस दे दोगे तो ये काफी हद तक इंश्योर किया जा सकता है कि Judiciary क्या रहने वाली है, इंपार्शियल रहने वाली है। आया मजा? ठीक है, I hope समझ में आई ये चीजें आपको। तो अब आपको एक्सप्लेन भी कर देते हैं एक जैसे क्या होता है। Other branches of government, the legislature and the executive can not interfere in the work of the judiciary, क्योंकि आपने वर्क, वर्किंग एरिया सेपरेट कर दिए लेजिस्लेचर के, एग्जीक्यूटिव के, Judiciary के, तो उसके चलते क्या है कि जो other organs of the government हैं, जो दूसरे ऑर्गन्स है लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव, उन्हें Judiciary के काम से कोई लेना देना नहीं होना चाहिए। जो जजमेंट जज को सही लगेगी, ठीक है, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को सही लगेगी, वो जो आर्ग्यूमेंट सुनेंगे, जो एविडेंसेस देखेंगे, उस हिसाब से वो अपनी जजमेंट सुनाएंगे, ठीक है, उस हिसाब से वो अपनी जजमेंट सुनाएंगे। अब जजमेंट जो सुना दी तो ऐसा नहीं कि आ, कोई भी एग्जीक्यूटिव, कोई भी लेजिस्लेचर वहां पहुंच जाएगा, बोल देगा नहीं नहीं ये चेंज करो जजमेंट, आगे ना समझ में। तो इस तरह से हम इंडिपेंडेंस इंश्योर करते हैं by separating power. The courts are not under the government and do not act on their behalf. Courts किसी भी तरह से अंडर प्रेशर नहीं रहते हैं गवर्नमेंट के, गवर्नमेंट आएगी और चले जाएगी, लेकिन कोर्ट्स जो है वो एक स्टेबल इंस्टीट्यूशन हमारे देश का, Judiciary एक पिलर है वो एक इंपॉर्टेंट, जो कॉन्स्टिट्यूशन को अपहोल्ड करके रखेगा, उसके लिए गवर्नमेंट मायने नहीं रखती, उसके लिए मायने क्या रखता है, कॉन्स्टिट्यूशन मायने रखता है कोर्ट्स के लिए। आया ना समझ में? तो ये Judiciary की कहानी मैंने आपको बताई, क्लियर है? ये ध्यान रखना है आपको। अब आगे देखो क्या है, to ensure independence of judiciary, जजेस in high courts as well as the supreme courts are appointed with very little interference from other branches of the government. तो जब इंडिपेंडेंस uh, इंश्योर करने की बात आती है, जो हाउ आपने पूछा था, तो उसमें और एक्सप्लेन करते हैं आपको कि जो जजेस का अपॉइंटमेंट होगा ना, तो बहुत क्या होगा, ऐसा होगा कि जहां पे बहुत लिटिल इंटरफेरेंस हो दूसरे ऑर्गन ऑफ गवर्नमेंट की, वो आपस में अपना कॉलेजियम बना के खुद ही लोग Judiciary के जो लोग हैं वो आपस में तय कर लेते हैं कि कौन जजेस की तरह अपॉइंट होने वाला है। मैक्सिमम नंबर कितने होते हैं जज के? 34 सुप्रीम कोर्ट में, ठीक है, ध्यान रखना है। अब देखो क्या, to ensure independence of judiciary, जजेस in high court as well as the supreme court are appointed with very little interference from other branches of government. Once appointed to this office, it is also very difficult to remove a judge. और देखो इंडिपेंडेंस आप ऐसे भी इंश्योर करेंगे, मान लीजिए अगर कि पावर होती प्रेसिडेंट के पास में या प्राइम मिनिस्टर के पास में, एक एग्जांपल दे रहे हैं हम आपको कि वो किसी भी जज को रिमूव कर सकते थे, तो उससे क्या रहेगा कि जज हमेशा डरे हुए रहेंगे कि नहीं नहीं प्राइम मिनिस्टर के अगेंस्ट में कुछ नहीं बोलना है, प्रेसिडेंट के अगेंस्ट में कुछ नहीं बोलना है, नहीं तो हमें रिमूव कर देंगे। तो क्या है, कॉन्स्टिट्यूशन ने पावर दी है, ठीक है, ये पावर इसलिए दी ताकि हम एक इंडिपेंडेंट और एक बोल्ड, एक पावरफुल Judiciary खड़ी कर सके। क्या पावर दी है कि once appointed to this office it is very difficult to remove a जज। आप जज को ऐसे यूं ही रिमूव नहीं कर सकते हो, रिमूव करना डिफिकल्ट होगा, ठीक है। ये सारा सब कुछ हमने डिस्कस किया किसमें, what is an independent judiciary में, कि इंडिपेंडेंट Judiciary क्या होती है। आया ना समझ में? इंडिपेंडेंट Judiciary के बारे में मैंने आपको बताया कि किस तरह से काम करती है, क्यों जरूरी है। तो I hope जब हमने स्टार्ट किया था टॉपिक की what is an independent judiciary, तो आपको कुछ नहीं पता था और अब बहुत कुछ आपको पता चल गया। ठीक, आगे देखो क्या है एडवांटेजेस ऑफ इंडिपेंडेंट Judiciary. अगर आप बात करते हैं कि क्या एडवांटेजेस हैं एक इंडिपेंडेंट Judiciary होने के, तो उसके एडवांटेजेस भी समझो। एडवांटेजेस क्या है? It plays a central role in ensuring that there is no misuse of power by the legislature and executive. जब एक Judiciary इंडिपेंडेंट रहेगी ना तो वो अपने हिसाब से काम करेगी। जब अपने हिसाब से काम करेगी ना तो वो किसी भी तरह से इन्फ्लुएंस नहीं होगी लेजिस्लेचर से, एग्जीक्यूटिव से, डर डर के काम नहीं करेगी, बोल्ड तरह से डिसीजन ले सकेगी। और जो जरूरी होगा, अगर एग्जीक्यूटिव गलत है तो हमें गलत कहना पड़ेगा उन्हें, लेजिस्लेचर्स ने गलत लॉ बनाया है तो Judiciary फटकार लगाए, उस लॉ को कैंसिल करे, तब जाके बैलेंस ऑफ पावर बनेगा, तब पावर इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड रहेगी। आया ना समझ में? तो it plays a central role in ensuring that there is no misuse of power. तो अगर मान लो जैसे क्या होता है कि Judiciary दब के रहती ना, तो लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव क्या करते, वो अपनी पावर का कैसे भी गलत इस्तेमाल कर सकते थे। लेकिन आज डर के रहेंगे वो, क्यों? क्योंकि उन्हें पता है कि अगर हम हमारी पावर से बाहर निकलेंगे तो Judiciary क्या कर सकती है, हमें फटकार लगा सकती है, हमें जेल में भी डाल सकती है। ठीक है, वो सारी चीजें मैंने आपको बताई कि किस तरह से एक इंडिपेंडेंट Judiciary का होना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। पहला पॉइंट। दूसरा भी देखो तो it also plays a crucial role in protecting the fundamental rights of citizens. क्या होता है कि किसी के राइट्स वायलेट होते हैं, तो अब वो राइट्स वायलेट हो गए, मान लो किसी के राइट्स किसी गवर्नमेंट के इंसान ने वायलेट कर दिए, अब वो किसके पास जाए? ठीक है, क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट में जाएगा तो वो तो गवर्नमेंट के लोग हैं, उसे बचा लेंगे जिसने राइट्स वायलेट किए होंगे। लेकिन वो क्या जा, कहां जाएगा? अगर Judiciary के पास जाएगा, बोलेगा मेरे फंडामेंटल राइट्स वायलेट हुए हैं, तब क्या करेगी एक इंडिपेंडेंट Judiciary वो डिसीजन ले सकती है, जो देखेगी कि हाँ ये इंसान एक अलग है, गवर्नमेंट एक अलग है, लेकिन गवर्नमेंट अगर गलत कर रही है तो गवर्नमेंट गलत कर रही है, गवर्नमेंट को सजा मिलना चाहिए। ठीक है, तो it also plays a crucial role in protecting fundamental rights, ताकि जो कमजोर है उनके भी राइट्स को बचाया जा सके और उन्हें बचाने के लिए आपको एक मजबूत Judiciary, एक इंडिपेंडेंट Judiciary चाहिए रहेगी। ठीक है, तो जैसे ये Judiciary का मतलब एक कोर्ट सीन बताया किस तरह से काम होता है कोर्ट्स में, आया समझ में? जज रहते हैं, जज डिसीजन देते हैं, लॉयर्स जो हैं तो अपने आर्ग्यूमेंट्स देते हैं, एविडेंसेस वगैरह, ये सारी चीजें वर्किंग और बेहतर तरीके से समझेंगे हम आगे। ठीक है, so this was all about what is an independent judiciary. I hope you got the concept. Next video lecture में नेक्स्ट टॉपिक में जिसमें हम स्ट्रक्चर समझने की कोशिश करेंगे क्या स्ट्रक्चर है Judiciary का। यहां तक चीजें क्लियर होना चाहिए। किसी प्रकार के डाउट हैं तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस Video में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस Video में हम पढ़ेंगे what is the structure of courts in India. Courts का स्ट्रक्चर क्या है इंडिया में? कोर्ट्स का स्ट्रक्चर भी होता है, जी हाँ। देखिए यहां पे आपको एक ट्रायंगल बना हुआ दिख रहा है, इसमें क्या दिख रहा है आपको? सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट और लोअर कोर्ट। अभी मैं आपको जब भी किसी भी चीज को ट्रायंगुलर वे में एक्सप्लेन किया जाता है तो उसको समझने का तरीका बताता हूं कि जो नीचे वाली चीजें होती है, जैसे लोअर कोर्ट है, नीचे है, तो लोअर कोर्ट क्या है, मतलब ये सबसे लोअर लेवल पे लोअर कोर्ट भी लिखा है, खैर तो नीचे ही है वो। और उसके बाद में क्या है, ये नंबर में सबसे ज्यादा है। फिर क्या है, हाई कोर्ट तो वो लोअर कोर्ट से ऊपर होंगे, लेकिन उनका नंबर जो होगा, तो जैसे ट्रायंगल ऊपर कम होते चले गया ना, तो हाई कोर्ट का नंबर कम है, ठीक है, क्वांटिटी में कम है और वो पोजीशन में ऊपर है। फिर सुप्रीम कोर्ट, तो सुप्रीम कोर्ट के सबसे कम नंबर होंगे, सबसे कम क्या नंबर होंगे, एक ही सुप्रीम कोर्ट है हमारे देश में, और वो हाईएस्ट लेवल ऑफ कोर्ट होता है, ठीक है। तो ये कोर्ट्स का स्ट्रक्चर होता है, इसे हम इस वीडियो लेक्चर में पढ़ने वाले हैं। पिछले वीडियो में मैंने आपको क्या बताया था कि, uh, why we require an independent judicial system, ठीक है, हमें इंडिपेंडेंट जुडिशियल सिस्टम की कितनी ज्यादा जरूरत होती है वो मैंने आपको बताया था, कैसे इंडिपेंडेंस इंश्योर की जा सकती है वो भी मैंने आपको बताया था, ठीक है। सो वो सारी चीजें हमने पिछले वीडियो में पढ़ी थी। अभी क्या देखेंगे हम, अभी अब हम ये देखेंगे कि स्ट्रक्चर किस तरह से क्या क्या है। तो there are different level of court in our country, there are different level of court in our country. What are those different level of court in our country? तो उसमें देखो क्या है, सुप्रीम कोर्ट सबसे ऊपर जो अभी दिखाया मैंने, तो the highest level of court in our country is Supreme Court. Supreme Court is also known as apex court. Apex मतलब क्या होता है, जो सबसे ऊपर, सबसे ऊपर सुप्रीम कोर्ट होता है। इट इज इन दिल्ली, ये भी पता है आपको, ठीक है। दिल्ली से पहले कहां था, कलकत्ता में था ब्रिटिश पीरियड में। अब क्या होता है कि यहां पे it is being presided by the chief justice of India. और सुप्रीम कोर्ट को प्रिसाइड कौन करता है? सुप्रीम कोर्ट में से देखा जाए ना तो हेड कौन होता है सुप्रीम कोर्ट का, तो हेड किस सेंस में वो भी समझाता हूं। तो जितने भी जजेस हैं सुप्रीम कोर्ट के, उन सारे जजेस में जो सीनियर मोस्ट जज होते हैं वो सुप्रीम कोर्ट के क्या बन जाते हैं, मतलब सुप्रीम कोर्ट के क्या पूरी कंट्री में जो Judiciary है तो Judiciary के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बन जाते हैं, ठीक है। तो chief justice of India is the senior most जज among the all judges present in Supreme Court. Fine, ये हो गया। अब देखो क्या होता है, नेक्स्ट लेवल पे अगर आते हैं तो वो है हाई कोर्ट। अब हाई कोर्ट कहां पाए जाते हैं, तो हाई कोर्ट पाए जाते हैं स्टेट्स में, ठीक है, स्टेट्स में हाई कोर्ट पाए जाते हैं, स्टेट्स में हाई कोर्ट पाए जाते हैं। अब स्टेट्स में कैसे, तो जैसे हमारा प्यारा देश भारत, अब गुजरात है, महाराष्ट्र है, तो हर स्टेट में जो हाईएस्ट लेवल का कोर्ट रहेगा वो हाई कोर्ट कहलाता है। तो गुजरात का एक कोर्ट, ठीक है, उसके बाद में फिर क्या है, महाराष्ट्र का एक कोर्ट हो गया। तो इस तरह से आप कित-, कितने हाई कोर्ट होंगे हमारे देश में, जितने स्टेट्स है उतने 28 हाई कोर्ट्स? नहीं, ऐसा नहीं है, ठीक है। अभी आगे हम पढ़ेंगे कि जितने स्टेट्स उतने हाई कोर्ट्स नहीं है, क्योंकि कुछ स्टेट्स के क्या है एक ही हाई कोर्ट है, मतलब दो तीन स्टेट्स के, चार स्टेट्स के एक साथ मिला के एक हाई कोर्ट होता है, तो हम वो भी समझेंगे, ठीक। तो हाई कोर्ट आ गया समझ में, highest level of court in the territory, in the territory of any state is high court. अब अगला क्या है, नीचे लेवल पे देखें तो सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट और नेक्स्ट पे क्या है, लोअर कोर्ट। तो लोअर कोर्ट में क्या है, सबॉर्डिनेट और डिस्ट्रिक्ट कोर्ट होते हैं। लोअर कोर्ट को क्या कहा जाता है, सबॉर्डिनेट कोर्ट भी कहा जाता है, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट भी कहा जाता है, एट डिस्ट्रिक्ट और तहसील लेवल, ठीक है। तो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे या फिर टाउन लेवल पे, ठीक है। तो जैसे अगर आपने देखा होगा शहरों में भी होते हैं न्यायालय, जिला मुख्यालय में जो र-, र-, जिला मुख्यालय नहीं, जिला न्यायालय रहते हैं, ठीक है। तो डिस्ट्रिक्ट, अ, कोर्ट्स हो गए। तो इस तरह से क्या है, आप ऐसा समझ लो अभी कि लोअर कोर्ट डिस्ट्रिक्ट्स में, ठीक है, हाई कोर्ट स्टेट लेवल पे और सुप्रीम कोर्ट सेंट्रल लेवल पे, ठीक है। तो ये हायरार्की हमने आपको समझा दी, फाइन। अब आगे अगर हम देखते हैं तो it is being presided by district जज। तो जिस तरह से हाई कोर्ट जज होते हैं, हाई कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में सुप्रीम कोर्ट जजेस होते हैं, तो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जो कोर्ट्स होते हैं तो वहां पे डिस्ट्रिक्ट जज होते हैं, फाइन। आगे क्या है, चलिए आगे दिखाते हैं आपको। तो देखो ये कुछ डेटा है जो आपकी बुक में दिया है बॉक्स में, इसे समझिए और काफी कुछ अच्छा जानने को मिलेगा आपको। देखो तो high courts were first established in three presidency cities of Calcutta, Bombay and Madras in 1862। 1862 में हम क्या थे, ब्रिटिश के अंडर में थे, ब्रिटिश रूल था, ठीक है, कॉलोनियल रूल था। अब क्या होता है देखो एनसीईआरटी में जो डिटेल्स दी उस हिसाब से मैं आपको बताता हूं कि आ, पहले सिर्फ एक क्या हुआ करता था, सुप्रीम कोर्ट हुआ करता था, कलकत्ता में हुआ करता था। फिर क्या है कि काम जब बढ़ते चले गया, काम क्या बढ़ गया, ब्रिटिश टेरिटरी जब बढ़ गई तो उन्होंने कब्जा कहां कहां कर लिया, बॉम्बे पे, मद्रास पे, कलकत्ता पे। तो उन्होंने वहां पे इन तीनों प्रेसिडेंसी सिटी में एक एक हाई कोर्ट स्टैब्लिश कर दिया और इस तरह से हाई कोर्ट का प्रचलन चालू हो गया, ठीक है। फिर क्या है, the high court of Delhi came up in 1966। 1966 में हाई कोर्ट ऑफ दिल्ली आया। करंटली देयर आर 25 high courts. आज के समय में हमारे कितने 25 हाई कोर्ट्स हैं। अब आप बोलोगे 28 स्टेट्स, स्टेट्स हैं और 28 स्टेट्स में क्या है, अ, 25 हाई कोर्ट्स कैसे हैं? तो, अ, देखो बुक में जो डेटा दिया मैं उस हिसाब से बता रहा हूं क्योंकि चेंजेस होते रहे। जैसे अभी हमने देखा कि जम्मू कश्मीर में क्या कर दिया, अब स्टेट नहीं रहा, तो उस हिसाब से चीजें बहुत कुछ बदली भी है, लेकिन मैं आपको अभी एनसीईआरटी से इसलिए बता रहा हूं ताकि आप आंसर वैसा का वैसा लिखें, क्लियर है। तो अब क्या है, while many states have their own high courts, Punjab and Haryana share a common high court at Chandigarh. तो देखो अब क्या होगा कि दो स्टेट के बीच में एक क्या कर दिया, हाई कोर्ट कर दिया, तो इस कारण हमारे यहाँ नंबर जो है तो स्टेट के बराबर नहीं है हाई कोर्ट के। फिर क्या है, and four north eastern states, तो चार स्टेट्स असम, नागालैंड, मिजोरम और अरुणाचल प्रदेश, ये चार स्टेट्स का एक ही हाई कोर्ट है, ठीक है। Have a common high court at Guwahati, तो गुवाहाटी में चारों स्टेट्स का एक हाई कोर्ट है, कॉमन हाई कोर्ट, ठीक। तो इस तरह से क्या है, ये इंपॉर्टेंट चीज थी जो मुझे आपको बताना था कि नंबर ऑफ हाई कोर्ट्स क्यों कम है as compare to the states. जब हम कहते हैं कि एक स्टेट में एक हाई कोर्ट होना चाहिए, तो यहाँ दो स्टेट में एक हाई कोर्ट, इधर चार स्टेट में एक हाई कोर्ट, तो ऐसे कम हो गया, ठीक। अब क्या है देखो, आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश जो है तो आंध्र प्रदेश आपको पता होगा कि अब स्प्लिट हो गया 2014 में, एक अमरावती और एक तेलंगाना, दो स्ट-, मतलब एक आंध्र प्रदेश और एक तेलंगाना, दो स्टेट्स निकल के आ गए। तो अब यहां पे क्या कर लिया इन्होंने, क्या कर लिया, Andhra Pradesh and Telangana have separate high court from 1 January 2019। 2019 से इनके अलग-अलग क्या है, हो गए, हाई कोर्ट हो गए। तो आंध्र प्रदेश का हाई कोर्ट अमरावती में, तेलंगाना का जो पुराना था हैदराबाद में वो वही है, ठीक है, क्योंकि वो उसी टेरिटरी में आता है। तो इस तरह से पहले इनका भी एक ही था, लेकिन बाद में क्या कर दिया, स्प्लिट कर दिया गया। फाइन। अब क्या देखो, some high courts have benches in other parts of the state for greater accessibility. क्या होता है कि कभी-कभी कोई स्टेट्स बड़े हैं तो वो क्या करते हैं कि एक स्टेट में दो जगह हाई कोर्ट की बेंच हो जाती है, ठीक है। जैसे कि एग्जांपल देता हूं, मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में क्या है, इंदौर में एक बेंच है हाई कोर्ट की, और मध्य प्रदेश का हाई कोर्ट स्टेट कैपिटल में, जरूरी नहीं कि स्टेट कैपिटल में हो, ठीक है। मध्य प्रदेश का हाई कोर्ट कहां है, जबलपुर में। तो यहाँ पे एक स्टेट के अंदर दो एक तरह से हाई कोर्ट हो गया, तो हाई कोर्ट दो नहीं हुए, बेंच बढ़ा दी उन्होंने, तो मतलब इस हाई कोर्ट की दो बेंच, एक इंदौर में भी एक जबलपुर में भी, ठीक है। तो ये मैंने आपको कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स बताई है जो बॉक्स में दी थी, आपको पता रहना चाहिए what is the structure of courts in India में। आगे क्या है और अब ये चीज समझना, ठीक है, तो देखो ये सुंदर सा पटना हाई कोर्ट है, ठीक है, कर्नाटक हाई कोर्ट है, तो इनकी बिल्डिंग्स कितनी सुंदर है, क्योंकि बहुत सारे हाई कोर्ट्स अधिकतर प्री ब्रिटिश टाइम में, प्री इंडिपेंडेंस टाइम में बने हैं, तो उस कारण से काफी आ, पैसा खर्च किया गया उस पर। कह सकते हैं ब्रिटिशर्स का तो पैसा था नहीं, वो तो इंडिया से लेते थे और उन्होंने सोचा यही रहना, हमारे ऑफिसर रहेंगे तो यही अच्छा बना दो, ठीक है। आगे क्या है देखिए, are these court connected with each other. अब सवाल ये आता, आपने ट्रायंगल तो बना दिया ऐसा, ठीक है, ट्रायंगल में भी बता दिया हायरार्की कौन सी, सुप्रीम कोर्ट है, हाई कोर्ट है और लोकल कोर्ट है। अब देखो क्या है, लोअर कोर्ट है। अब आपको यहाँ पे ये समझना कि क्या ये तीनों कोर्ट्स आपस में जुड़े हुए हैं, तो आप बोलोगे हाँ जुड़े हुए हैं, कैसे, कि एक ही ट्रायंगल के अंदर है, ऐसे जुड़े हुए नहीं है, ठीक है। Yes, we are having an integrated judicial system. अब ये इंटीग्रेटेड जुडिशियल सिस्टम क्या है, तो हमारे यहाँ एक एपिलेट सिस्टम होता है। Appellate system help us to understand the integrated judicial system of judiciary. Judiciary का जो इंटीग्रेटेड नेचर है, अगर उसे समझना है तो उसे समझने के लिए आपको एपिलेट सिस्टम समझना होगा। एपिलेट सिस्टम क्या होता है कि आप अपील कर सकते हो, ठीक है, और इसी कारण से हम कहते हैं कि इंटीग्रेटेड Judiciary है। समझाऊं, देखो मतलब आपने अगर क्या है कि डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में आपको कोई जजमेंट सुनाया गया है, ट्रायल कोर्ट जो होता है, तो वहां पे आपको बोल दिया कि आप मुजरिम हो, ठीक है, आपको सजा सुना दी है, तो अब आप क्या करोगे, आप बोल दोगे कि हम हायर कोर्ट के पास जाएंगे। क्यों? क्योंकि हमें आपके निर्णय पे विश्वास नहीं हो, हमें ऐसा लगता है कि आपने सही तरीके से जजमेंट नहीं दी है। तो आप लोअर कोर्ट से कहां चले गए, हायर कोर्ट में चले गए, ठीक है। अब हायर क्या होता है कि हाई कोर्ट ने आपको बोल दिया कि नहीं नहीं आप तो बिल्कुल भोले से हो, आपने तो कोई गुनाह किया नहीं है, तो आप जिस जो आपके अपोनेंट थे तो उन्होंने बोल दिया कि नहीं नहीं इन्होंने गलत जजमेंट सुनाई है हाई कोर्ट ने, इस इंसान ने जुर्म किया है, वो सुप्रीम कोर्ट चले जाएगा। तो क्या होता है कि आप आपको जो आ, कह सकते हैं सेंटेंस मिला है, आपको जो भी क्या कह सकते हैं कि गिल्टी और नॉट गिल्टी जो भी सेंटेंस मिलता है कोर्ट्स के द्वारा, अगर आप उससे सेटिस्फाइड नहीं है और आप चाहते हैं कि आपको एक और मौका दिया जाए, तो आप ट्रायल कोर्ट से कहां जा सकते हो, आप ट्रायल कोर्ट से जा सकते हो हाई कोर्ट में, और हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट में, और सुप्रीम कोर्ट से भी सेटिस्फाइड नहीं हो तो फिर कहां जाओगे, तो उसके बाद तो कोई कोर्ट ही नहीं है, ठीक है। लेकिन फिर भी आप प्रेसिडेंट से मर्सी पिटिशन लगा सकते हो अगर आपको फांसी की सजा मिली है, तो वो आप हायर क्लासेस में पढ़ोगे। बाकी अभी के लिए ऐसा समझ लो कि एपिलेट सिस्टम है हमारा, इंटीग्रेटेड जुडिशियल सिस्टम, मतलब एक लेवल ऑफ Judiciary से आप दूसरी लेवल ऑफ Judiciary पे जा सकते हो, और जो higher level of authority judiciary है उसका डिसीजन हमेशा प्रिवेल करेगा over the lower level of courts. आ गया ना समझ में, ऐसे इंटीग्रेटेड है। समझना है तो एक और एग्जांपल भी, जैसे state Delhi administration versus Laxman Kumar and others in 1985, analyse the story. Story है, स्टोरी में पेपर में नहीं पूछी जाएगी आपसे कि स्टोरी के बारे में लिखो, हाँ कि क्या क्या हुआ, कौन उसका भाई था, कौन उसकी सासू माँ थी, ये सारी चीजें। बाकी मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं, जैसे क्या होता है तो लक्ष्मण कुमार की वाइफ जो रहती है, लक्ष्मण कुमार की वाइफ को क्या किया जाता है, लक्ष्मण कुमार की वाइफ जल जाती है आग में। क्या बताया जाता है कि वो गैस से जल गई है, ठीक है, गैस से जल गई है और जब गैस से जल जाती है तो उसकी डेथ हो जाती है। उसके बाद में क्या होता है कि जो लक्ष्मण कुमार की वाइफ की फैमिली मेंबर्स रहते हैं वो क्या करते हैं, वो केस फाइल करते हैं, बोलते हैं कि नहीं वो गैस से नहीं जली, उसे जलाया गया है उसके ससुराल वालों ने, लक्ष्मण कुमार ने, लक्ष्मण कुमार की माँ ने, इन लोगों ने जलाया है, ठीक है। तो ट्रायल कोर्ट में क्या होता है, ट्रायल कोर्ट में यह पाया जाता है कि लक्ष्मण कुमार, लक्ष्मण कुमार के भाई और उनकी माँ, ठीक है, इन तीनों लोगों ने मिलकर जलाया है, ठीक है। और क्यों जलाया है? क्योंकि वो ज्यादा पैसे मांग रहे थे, डॉरी मांग रहे थे, ठीक है, मतलब दहेज मांग रहे थे और कैश चाहिए था उन्हें, स्कूटर चाहिए था, ये सारी चीजें। और सबूत किसने दिया? तो आजू बाजू के जो नेबर्स थे उन्होंने बोला कि हाँ हमने चीखते चिल्लाते हुए सुना, ये सारी चीजें। तो ऐसा पाया गया कि केरोसिन डाला लक्ष्मण कुमार की माँ ने, मतलब जो जलने वाली महिला थी उसकी सास ने, और आग लगाई हस्बैंड ने। तो इस तरह से ये केस जो है तो जजमेंट मिल गया, तीनों को सजा सुना दी गई। लेकिन क्या होता है, अब लक्ष्मण कुमार लोग कहां पहुंच जाते हैं, हाई कोर्ट पहुंच जाते हैं। वो क्यों हाई कोर्ट जाते हैं? उनका ये मानना था कि हमने कुछ नहीं किया, हमारे हमें गलत सजा मिल रही है। तो हाई कोर्ट में उन्हें मौका दिया जाता है और हाई कोर्ट उन्हें बेगुनाह साबित कर देता है। लेकिन फिर इसी चैप्टर में, इससे पहले अंडरस्टैंडिंग लॉज वाले चैप्टर में आपने पढ़ा कि कैसे dowry deaths, domestic violence, women issue पर हाईलाइट हो रहे थे उस टाइम पीरियड में, और ये बात भी तभी की 1880, 1985 की। तो सुप्रीम कोर्ट में कोई उनके बिहाफ पे केस फाइल करता है, पीआईएल, ठीक है, पढ़ेंगे आगे। तो पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन में फाइल किया जाता है कि ये डाउरी डेथ्स वगैरह जो हो रही है, लक्ष्मण कुमार मुजरिम है, उसे बेगुनाह बरी नहीं किया जाना चाहिए, ठीक है। तो फिर सुप्रीम कोर्ट क्या पाता है कि हाँ लक्ष्मण कुमार और उनकी सास दोनों मुजरिम है और भाई के खिलाफ एविडेंसेस नहीं मिलते तो भाई को छोड़ दिया जाता है। अब ये पूरी जो कहानी मैंने आपको बताई है, कहानी पे क्वेश्चन नहीं आएगा, लेकिन आपको सिस्टम समझ में आया कि कैसे अपीलेट सिस्टम है। नीचे लेवल वाला जो कोर्ट है उससे ऊपर, उससे ऊपर जा सकते हो आप, और तीनों के डिसीजंस एक दूसरे के ऊपर क्या कर सकते हैं, इंटीग्रेटेड रहते हैं, ओवरलैपिंग रहते हैं। So this was all about. I hope आपको समझ में आया what is the structure of court in our India. तो स्ट्रक्चर कैसा है, ट्रायंगुलर स्ट्रक्चर है, Supreme Court at the apex level, then comes the high court at state level, and then comes the lower court, ठीक है, at district level. Along with this we have an integrated nature of our judiciary. According to the appellate system, one can appeal to the higher level of courts if he or she is not satisfied with the decision granted by the court. आया ना समझ में? ये सारा सब कुछ पढ़ा हमने इस वीडियो लेक्चर में। आई होप चीजें समझ में आई है। किसी प्रकार का डाउट है तो feel free to ask in comment section. Next video lecture में हम पढ़ेंगे कि कोर्ट्स भी किस किस तरह के होते हैं, क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम जो उसे समझने की कोशिश करेंगे। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे what are the different branches of legal system. Legal system के कौन-कौन से ब्रांचेस हैं, लीगल सिस्टम क्या है, ठीक है। देखिए पिछले वीडियो में मैंने आपको क्या बताया था, पिछले वीडियो में मैंने आपको स्ट्रक्चर समझाया था कि Judiciary का क्या स्ट्रक्चर है। Supreme Court at the highest level, ठीक है, एपेक्स लेवल पे सुप्रीम कोर्ट है, फिर हाई कोर्ट है एट द स्टेट लेवल, फिर नीचे हमारे पास में क्या है, लोअर लेवल पे बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स, सबॉर्डिनेट कोर्ट्स हैं, ठीक है।
अब ये सारा सब कुछ तो हमने समझ लिया। अब ये लोग काम क्या करते हैं, ठीक है, कौन कौन से मैटर्स में डील करते हैं ये। मैंने किसी की मुर्गी चुरा ली तो क्या मुझ पे किस तरह का केस चलेगा, ठीक है, मतलब मुझे क्या लोग खूनी कहने लगेंगे, क्यों? क्योंकि मुर्गी के बाद में क्या बनाया मैंने, चिकन बना दिया। तो अब वो तरह तरह के सवाल उठते हैं। तो देखो एग्जाम्पल गंदा तो मुझे पता है, लेकिन मैं आपको स्पेसिफाई करवाना चाह रहा हूं कि कोर्ट्स का काम करने का तरीका जो है उसमें अलग अलग स्फेयर्स होते हैं, ठीक है। What are the different branches of legal system. तो हम देखने वाले हैं कि ये लीगल सिस्टम तो पूरी Judiciary है, लेकिन पूरी Judiciary जो है तो दो तरह के मैटर्स में डील करती है, ठीक है। कौन कौन से, एक क्रिमिनल लॉज होते हैं, क्रिमिनल सिस्टम होता है पूरा, और दूसरा क्या होता है, सिविल लॉज होते हैं। तो अब हम क्रिमिनल लॉज और सिविल लॉज दोनों को समझने की कोशिश करेंगे, कैसे काम चलता है, क्या होता है। फाइन, अब देखिए क्या है। तो क्रिमिनल लॉज जो है तो it deals with conduct और act that the law defines as offence, for example theft, harassing a woman to bring more dowry, murder, ये सारी चीजें। तो जिसे हम क्राइम कहते हैं ना, क्राइम, मर्डर कर दिया किसी का आपने, किसी की चोरी कर ली सामान, तो लॉ जिस चीज को क्या करता है, जिस भी कंडक्ट को और एक्ट को लॉ क्या बताता है, एक ऑफेंस बनाता है, एक गुनाह बताता है, वो क्या होता है, वो क्रिमिनल केसेस में चले जाएगा, क्रिमिनल लॉ में चले जाएगा। देखो जहां गुनाह हो रहा है, यहां क्या होता है, यहां डिस्प्यूट होते हैं। डिस्प्यूट कैसे है, तो सिविल लॉज में, सिविल लॉज में भी गुनाह होते हैं, जैसे आप किसी की प्रॉपर्टी हड़प रहे हो, ठीक है, तो वो क्या हो गया, वो एक तरह से गुनाह ही है। लेकिन यहां पे आप क्या कर रहे हो, कंफ्लिक्ट हो गया ना आपको प्रॉपर्टी को लेके, तो यहां पे क्या है, it deals with the harm और injury to rights of the individuals, for example dispute relating to the sale of land, purchase of goods, rent matters, divorce cases etcetera, ठीक है। तो जो मेनली सिविल केसेस जो होते हैं तो वो क्या होते हैं, वो ऑफेंसिव नहीं होते और वो डिस्प्यूट से रिलेटेड रहते हैं, ठीक है। तो ये क्रिमिनल लॉज हो गए, ये हमारे क्या हो गए, सिविल लॉज हो गए। आगे क्या है, it usually begins with the lodging of an first information report with the police who investigates the crime, after which a case is filed in the court. तो यहां पे क्या होता है, क्रिमिनल लॉज में ऐसा होता है कि आप पहले एफआईआर फाइल करते हो, फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट। क्या होती है first information report, next chapter इंतजार कर रहा है, उसमें हम अच्छे से पढ़ेंगे सारी चीजों को। बाकी मैं अभी बता देता हूं कि फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट, फर्स्ट मतलब क्या है, पहले इंफॉर्मेशन मतलब जानकारी, मतलब रिपोर्ट। तो पहले जब जानकारी देते हो वो रिपोर्ट जो बनती है, क्या समझाता हूं देखो, कुछ भी अगर क्राइम हुआ है ना, तो क्राइम के आप पहले जानकारी जाके किसको दोगे, पुलिस को दोगे। फिर पुलिस उस क्राइम को क्या करेगी, अपने एंड पे इन्वेस्टिगेट करेगी, ठीक है, सारी चीजों को संभालेगी, एक फाइल बनाएगी, चार्जशीट बनेगी और वो चार्जशीट फिर कोर्ट में पेश की जाएगी और बताया जाएगा कि ये ये हुआ है, ये ये केस है। अब कोर्ट के ऊपर छोड़ दिया जाता है कि कोर्ट डिसाइड करे कि कौन सही है कौन गलत है, क्या सजा देना है, ठीक है। तो ये जो होता है तो इसमें पुलिस का एक इंपॉर्टेंट रोल होता है किसमें, क्रिमिनल लॉ में। लेकिन वही चीज अगर आप देखते हो कहां पे, सिविल लॉज में, तो not necessarily that police is required to start the proceedings in civil laws. Civil laws में हमेशा आपको पुलिस की जरूरत नहीं होगी। A petition has to be filed, a petition have to be filed before the relevant court by the affected party only. In a rent matter either the landlord or tenant can file a case. जैसे कि एग्जांपल दिया इन्होंने। तो यहाँ पे क्या होता है कि जो भी रिस्पेक्टिव कोर्ट होता है, जैसे कंज्यूमर कोर्ट्स, तो अगर मान लो किसी कंज्यूमर के साथ में कोई धोखाधड़ी हुई है तो वो क्रिमिनल केस में नहीं जाएगा, ठीक है। अगर किसी कंज्यूमर के साथ में डिफेक्टेड प्रोडक्ट दे दिया है तो वो सिविल कोर्ट में जाएगा, कंज्यूमर कोर्ट में जाएगा। सिविल लॉज इस चीज से डील करते हैं। मान लो कि अगर किसी मकान मालिक और किराए किराएदार के बीच में रेंट को लेकर कोई कंफ्लिक्ट हुआ है तो वो कहां जाएंगे? तो वो आ, सिविल लॉज को डील करवाने के लिए सिविल कोर्ट में जाएंगे। आगे ना समझ में? डाइवोर्स के जैसे मैटर होते हैं तो फैमिली कोर्ट जो होते हैं वहां पे जाएंगे। आगे समझ में? और यहां पे not necessarily that police is required in every situation, कभी कभी जरूरत पड़ सकती है लेकिन हमेशा पुलिस की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब क्या होता है, तो क्रिमिनल लॉज होते हैं, तो if found guilty, criminal laws के हिसाब से अगर जिस इंसान के ऊपर आरोप लगाया है, आपके ऊपर आरोप लगाया कि आपने क्या किया है, आपने किसी का मर्डर किया है, नहीं करोगे मुझे पता है, ठीक है, तो आपके ऊपर आरोप अगर लगाए, इफ फाउंड गिल्टी, अगर आप आरोपी पाए गए और तो दी अक्यूज्ड, अक्यूज मतलब जिसके ऊपर आरोप लगाया था, the accused can be sent to jail and also fined. Jail भी हो सकती है, फाइन भी लगाया जा सकता है और ऊपर से आपके ऊपर। यहां क्या होगा, the court gives the specific relief asked for. अब देखो इसमें कंफ्लिक्ट है। कंफ्लिक्ट क्या है? कंफ्लिक्ट ये है कि भैया आपने रेंट क्या कर दिया है, नहीं दिया है, और मैं कह रहा हूं रेंट दे दिया है, वो कंफ्लिक्ट है। तो specific relief asked for, consumer court में क्या हो रहा है कि आपको डिफेक्टेड प्रोडक्ट ने आप दिया था तो आप क्लेम करोगे कि आपको क्या चाहिए, आपको पैसा चाहिए आपका, ठीक है। डाइवोर्स के केस में आप क्या करोगे, एक सिविल केस है, आप ये तो नहीं बोलोगे मैं हस्बैंड को ले जाके जेल में डाल दो, आप बोलोगे बस अलग कर दो हमें, ठीक है। तो उस तरह से क्या होता है कि court gives the specific relief asked for, जो भी रिलीफ मांगी गई है। यहां पे भी कभी कभी जेल होती है, ठीक है, जेल ऐसा नहीं कि जेल होगी नहीं सिविल लॉज में, धोखाधड़ी वगैरह ज्यादा करिए आपने तो फाइन के साथ साथ में आपको जेल भी हो सकती है, ठीक है। तो फॉर इंस्टेंस जैसे एक एग्जांपल दिया, in case between a landlord and a tenant the court can order the flat to be vacated and pending rent to be paid. मान लो अगर टेनेंट बहुत चालाक था, उसने कब्जा करने की सोची थी, कोर्ट में पहुंच गए, कोर्ट ने पाया कि नहीं भैया जो लैंडलॉर्ड है वो तो सही है, टेनेंट जो था किराएदार था ये बदमाश था, तो वो बोलेगी कि जल्दी से क्या खाली करो तुम, फ्लैट खाली कर दो। फ्लैट खाली करने के साथ साथ में जो भी पेंडिंग रेंट है वो आपको देना होगा। और अगर मैं बोल दूं कि नहीं मैं तो दे ही नहीं रहा, रेंट भी नहीं दे रहा, फ्लैट भी नहीं खाली करूंगा, तब क्या है, कोर्ट डायरेक्ट करेगा पुलिस को, पुलिस से बोलेगा कि भैया जाना जरा देखना क्या समस्या है, उनको एकदम सम्मान के साथ में फ्लैट से बाहर निकाला जाए। तो फिर क्या होता है, एक्शन लिए जाते हैं इस तरह से, ठीक है। तो सिविल लॉज जो होते हैं मेनली कंफ्लिक्ट्स में डील करते हैं, क्रिमिनल लॉज जो होते हैं तो मेनली क्राइम्स में डील करते हैं। ये चीज गांठ बांध लो और इसी के साथ हमारा टॉपिक भी कंप्लीट होता है। आया समझ में? तो what are the different branches of legal system, criminal laws, civil laws, दोनों समझा दिए हमने आपको, आपको समझ आ गए। डाउट है feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ेंगे? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे does everyone has access to court.
अभी तक हमने क्या पढ़ा है चैप्टर में? हमारा चैप्टर है Judiciary. मैंने आपको जुडिशियल स्ट्रक्चर के बारे में कुछ बताया, बताया कौन कौन सी ब्रांचेस होती है, ठीक है। तो हमने क्रिमिनल लॉ, सिविल लॉ, ये सारी चीजें लास्ट वीडियो तक पढ़ चुके हैं। अब जो एक आपके सामने एक सवाल है, सवाल क्या है? देखिए, सवाल ये पूछ रहा है, does everyone has access to court? क्या हर इंसान के लिए कोर्ट खुले हुए हैं और क्या हर इंसान वहां तक पहुंच पाता है? खुले हुए तो सभी के लिए, ठीक है। और उसी बिहाफ पे हम क्या कहेंगे? बिग यस, जी हाँ, सभी, हर इंसान जा सकता है कोर्ट तक तो, ठीक है। हम कहेंगे हर इंसान जा सकता है, क्या पर हर इंसान पहुंच सकता है? अब बोलोगे दोनों चीज एक ही है सर, लेकिन दोनों में डिफरेंस समझो मैं क्या कहना चाह रहा हूं। जाने को तो हर इंसान जा सकता है, आजादी है उस चीज की, ठीक है। हमने जैसे अभी आगे पढ़ा भी है चैप्टर में कि अगर किसी के फंडामेंटल राइट्स वायलेट होते हैं तो ही और she is having the rights to reach to the court, ठीक है। लेकिन क्या प्रैक्टिकली ये पॉसिबल है? ठीक, कॉन्स्टिट्यूशन में तो दे दिया है, आपसे पूछा जाए रियलिटी क्या है, ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशन में दे दिया है every citizen has a right to justice through the courts, but what is the reality, ground reality क्या है? तो अब देखो, हमें Civics पढ़ना है, सिर्फ ये नहीं पढ़ना है कि हाँ बुक में दे दिया कि ऐसा ऐसा है, कोर्ट में सब जा सकते हैं, बस पहुंच जाएंगे, इसका मतलब इतना आसान नहीं है ना। तो हम देखेंगे उसके मतलब पर्सपेक्टिव अंदर की तरफ से अगर देखा जाए, रियलिटी देखी जाए कि क्या सच में हर इंसान कोर्ट तक जा सकता है, उस चीज को देखते हैं। तो while the courts are available for all, in reality access to courts has always been difficult for va-, uh, vast majority of poor in India, ठीक है। In constitution it is being granted कि हर इंसान को पूरी पूरी आजादी कि आप कोर्ट जाइए, ठीक है। लेकिन इन रियलिटी अगर बात करें तो vast section of our population, ठीक है, एक बड़ा सा जो हिस्सा है हमारी पॉपुलेशन का, ठीक है, अम, वो क्या है, वो कोर्ट्स तक नहीं पहुंच पाया है आज भी। क्यों नहीं पहुंच पाया है, ठीक है। अ, आप ये पूछ सकते हैं वाई, हाउ, कैसे नहीं पहुंच पाया, क्यों नहीं पहुंच पाया, ठीक है। तो वो समझाते, देखो उसके पीछे कारण समझना। अब क्वेश्चन यहां से अगर फ्रेम होता है डायरेक्ट तो आपको ये भी बनना चाहिए कि रियलिटी में बहुत सारे लोग कोर्ट्स तक नहीं पहुंच पा रहे, क्यों नहीं पहुंच पा रहे, ठीक है। What is the actual problems which people face while, uh, while they reach up to the court, ठीक है। तो क्या प्रॉब्लम्स फेस करते हैं? सबसे पहले legal procedures involve a lot of money and paper work, ठीक है, as well as take up a lot of time. दो चीजें आ गई, तीन चीजें आ गई मान लो यहाँ पे, जैसे मनी, पेपर वर्क, टाइम। तो क्या होता है कि आपको अगर लीगल प्रोसेस के थ्रू जाना है, कोर्ट में जाना है, ऐसा थोड़ी ना कि सुबह उठे कपड़े पहने चलो कोर्ट चलते हैं, उतना आसान नहीं है ना। आपको एक पूरा लीगल प्रोसेस के थ्रू जाना पड़ेगा। जब मैंने आपको पहले बताया है कि हर चीज का कॉन्स्टिट्यूशन में क्या कर दिया गया है, स्पेसिफाई कर दिया गया है कि हाँ ये प्रोसेस रहेगी, जस्टिस ऐसे मिलेगा। तो अब क्या है कि आप ऐसा नहीं है बस आप खड़े हो जाओगे जज के सामने कि माय लॉर्ड मेरी बात सुनो, ठीक है, मूवी नहीं चल रही है ना यहाँ पे। यहाँ पे आपको क्या करना होगा, एक पूरा लीगल फ्रेमवर्क होगा, एक प्रोसेस होगा, उस प्रोसेस के थ्रू आपको कोर्ट तक जाना होगा, जिसमें बहुत सारा पैसा लगने वाला पहली चीज, और दूसरी चीज क्या है, इसमें बहुत ज्यादा पेपर वर्क लगेगा, ठीक है। अब क्या इसी के साथ साथ में टाइम भी लगेगा। टाइम कैसे लगेगा, तो ऐसा थोड़ी ना कि आज आपके साथ प्रॉब्लम हुई कल आपको जजमेंट मिल जाएगी, ठीक है। वहां पे बहुत सारे केसेस पहले से पेंडिंग है, आपकी बारी कब आएगी, तो बहुत सारी समस्याएं हैं। तो अब देखो क्या है, दो चीजें, आपने कह दिया हाँ आपका काम हो जाएगा, आपका काम हो जाएगा, लेकिन वो आपका काम होने में अगर समय लग रहा है तो काम करवाने से क्या मतलब, उस तरह की स्थिति हो गई यहाँ पे। तो अब क्या हो रहा है कि इन रियलिटी देखने को हमें ये मिलता है कि there are many problems when it comes to reaching up to the courts. तो पहली प्रॉब्लम क्या हो गई, it requires a lot of money and paper work. आया समझ में? दूसरी चीज क्या है, for a poor person who can not read and whose family depends on daily wage, the idea of going to court to get justice often seems remote. ये चीज समझने वाली है। अब मान लीजिए, चलो क्या लगता है, बहुत ज्यादा पैसा लगता है, बहुत ज्यादा टाइम लगता है। अब किसी इंसान के पास टाइम भी खूब है, ठीक है, उसने अपना बिजनेस ऑटोमेशन पे ला, ला के छोड़ दिया है कि सारे एम्प्लॉइज संभाल रहे हैं उसके, उसके पास पैसा भी आ रहा है बहुत, वो इंसान तो जा सकता है कोर्ट तक। तो आप बोलोगे कि क्या दिक्कत है, जिसके पास पैसा है टाइम है वो तो जाए। लेकिन रियलिटी क्या है कि सभी लोग एक जैसे थोड़ी ना है देश में, डिस्पैरिटीज हैं। अब डिस्पैरिटीज है, कोई अमीर है कोई गरीब है, जब इस तरह की समस्याएं हैं तो for a poor person who can not read and whose family depends on daily wages. अब एक गरीब इंसान है जो पढ़ नहीं सकता, जो पेपर वर्क समझ नहीं सकता है, जिसकी फैमिली कैसे चलती है, डेली पेपर वर्क पे चलती, डेली वेजेस पे चलती है। डेली वेजेस मतलब क्या है कि अगर वो आज घर से बाहर निकल के काम करने नहीं जाएगा तो शाम को उसके यहाँ खाना नहीं खा पाएंगे वो लोग, ठीक है। तो इस तरह से जो आदमी डेली वेज अर्नर होता है, ठीक है, जिसे आज का सिर्फ आज ही जीना है, उस तरह की स्थिति में जो रहता है, तो वो उसके पास इतना टाइम कहां से निकलेगा कि वो लीगल प्रोसेस में घुस जाए, उसके पास एक्स्ट्रा पैसा कहां से आएगा कि वो लीगल प्रोसेस को अफोर्ड कर सके। तो इस सेंस में क्या है, इस सेंस में हम देखते हैं कि अगर बात की जाती है जस्टिस की, ठीक है, अगर बात की जाती है कोर्ट्स तक जाने की, अपने फंडामेंटल राइट्स अगर वॉयलेट हो रहे हैं उन्हें रिस्टोर करवाने की, तो वो आ, क्या है, थियोरेटिकली कॉन्स्टिट्यूशन में तो सभी लोगों के लिए है, लेकिन रियलिटी में जो प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स आती, जो प्रैक्टिकल हर्डल्स हैं, वो बहुत सारे हमारे सेक्शन के, हमारी सोसाइटी के एक बड़े सेक्शन को रोक देते हैं कोर्ट्स तक पहुंचने से। अब आपके मन में सवाल आया होगा, what did government do to resolve this? Government क्या कर रही है? क्या गवर्नमेंट ने कुछ नहीं किया कि इन, इन परेशानियों को रिजॉल्व करा जाए, या फिर कह सकें गवर्नमेंट को भी समझ आ रहा होगा कि हाँ रियलिटी में तो हमने मतलब राइट्स तो दे दिए लोगों को, लेकिन प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स हैं, गवर्नमेंट भी मतलब गवर्नमेंट भी देखती समझती है सारी चीजों को, तो गवर्नमेंट ने कुछ नहीं किया, सोच सकते हो आप। तो उसका जवाब देते हैं हम आपको। देखो गवर्नमेंट ने किया है, क्या किया है गवर्नमेंट ने, तो कंसिडरिंग these problems, अभी जो हमने प्रॉब्लम्स देखी, the Supreme Court in early 1980s devised a mechanism of public interest litigation और PIL, ठीक है, इस चीज को ध्यान रखना बहुत important, to increase access to justice, ठीक है। uh, यहां पे क्या है, जस्टिस है, ठीक है। तो देखो क्या होता है, अब गवर्नमेंट ने जब प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स देखी जो हमने अभी पिछली स्लाइड पे डिस्कस करी है, तो उन प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स को देखने के बाद में गवर्नमेंट ने तय कर लिया क्या कि यार भैया एक्सेस तो बढ़ाना पड़ेगी लोगों की, मतलब कैसे कि कोर्ट्स तक पहुंचने की आजादी तो सबको दे दी आपने, राइट्स तो सबको दे दी, लेकिन सब पहुंच नहीं पा रहे, तो उसके लिए गवर्नमेंट को ही कुछ करना पड़ेगा। तो सुप्रीम कोर्ट ने फिर एक सिस्टम, एक मैकेनिज्म इवॉल्व किया, वो क्या है, पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन। शब्द समझो, PIL, I L बोलोगे हाँ आ गया समझ में। बाकी इसको देखो, पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन, ठीक है, लिटिगेशन मतलब अर्जी लगाना, ठीक है, हम जैसे किसी भी रिक्वेस्ट करते हैं ना वो लिटिगेशन हो गया, अर्जी लगाना। इंटरेस्ट मतलब क्या, उनके इंटरेस्ट में तो समझ आता है आपको, और पब्लिक मतलब जनता। तो जनता के इंटरेस्ट में आप जब अर्जी लगाते हो, ठीक है, जनता के हित में, जनता के हित में मतलब क्या है कि मान लो मेरे साथ कुछ गलत नहीं हुआ है, मेरे फंडामेंटल राइट्स वायलेट नहीं हुए, लेकिन मैंने देखा यार कि ये एक पूरा का पूरा सेक्शन एक सोसाइटी है, जो लोग गरीब है, जिन लोगों के पास में कोई नॉलेज नहीं है, उन लोगों के राइट्स वायलेट हो रहे हैं। तो अब क्या होगा कि पब्लिक, पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन के हिसाब से वो इंसान अगर कोर्ट तक नहीं जा सकता है तो क्या होगा कि मैं उनके बिहाफ पे बस एक एप्लीकेशन डाल दूं कोर्ट में कि ये ये समस्या वो फेस कर रहे हैं, और कोर्ट क्या करेगा, कोर्ट जो रहेंगे, सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट जो रहेंगे, तो वो उस इंसान की परेशानी को समझेंगे। तो मजेदार चीज हो गई, ठीक है। अब हर इंसान, इंसान नहीं पहुंच सकता, लेकिन उसकी परेशानी तो पहुंच ही सकती है जज के सामने, Judiciary के सामने, ताकि उसका कुछ समाधान निकाला जा सके। बढ़िया चीज है ये, ठीक है। तो देखो क्या है, अब ये वही समझा रहे हैं आपको कि काम कैसे करता है पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन। तो पीआईएल आ गया ना समझ में, मैंने आपको बताया पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन क्या है कि जनता के हित में आप अर्जी लगा रहे हो। अब जरूरी नहीं कि जिसका राइट्स वॉलेट हुए वही लगाए, कोई भी लगा सकता है। और जनता छोड़िए, पब्लिक से जुड़ी हुई जो भी इंटरेस्ट है, पब्लिक से जुड़े इंटरेस्ट, जैसे क्या है, एक एग्जांपल देता हूं। एक फैक्ट्री लगाई किसी ने, वो फैक्ट्री क्या कर रही है कि पूरे के पूरे जो बा, बाजू में तालाब था उस तालाब को पॉल्यूट कर दे रही है। अब वो तालाब तो जाएगा नहीं बेचारा कोर्ट में, ठीक है, लेकिन क्या हो रहा है कि तालाब से आजू बाजू से जो गरीब लोग वहां पे आ, मतलब मान लीजिए मछलियां पकड़ते थे या फिर जो लोग वहां आसपास रहते थे, उन लोगों को परेशानी हो रही है। अब वो जा नहीं सकते हैं, बड़ी फैक्ट्री है, फैक्ट्री ओनर पैसे वाला है, उसके अगेंस्ट में कैसे जाएं। तो अब क्या होता है, किसी एक इंसान ने देखा है सारी समस्या को, वो उस इंसान को पता था पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन के बारे में, वो क्या करेगा, पब्लिक इंटरेस्ट में एक लिटिगेशन फाइल कर देगा कि ये इंडस्ट्रियलिस्ट जो है बदमाशी कर रहा है, हो गया समाधान। तो इस तरह से क्या होता है कि पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन ने जस्टिस को, कोर्ट्स को, ठीक है, जो हम कहते हैं ना न्याय दिलाने वाली बात है, तो उसको बहुत क्या कर दिया, सिंप्लीफाइड कर दिया है। क्या होता है, तो इट अलाउड एनी इंडिविजुअल और ऑर्गेनाइजेशंस, ठीक है, तो कोई इंडिविजुअल, कोई ऑर्गेनाइजेशन, कोई भी, to file a PIL in high court और the supreme court on behalf of those whose rights were being violated, जिसके राइट्स वायलेट हुए उसके बिहाफ पे आ, कोई भी एक ऑर्गेनाइजेशन, एक इंडिविजुअल क्या कर सकता है, पीआईएल फाइल कर सकता है, पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन फाइल कर सकता है, है ना मजेदार चीज। तो अब क्या होता है, इवन अ लेटर और टेलीग्राम एड्रेस टू सुप्रीम कोर्ट और high court could treated as PIL. अब पीआईएल के लिए जरूरी नहीं कि मुझे खुद, जैसे मुझे दिख रहा है कि यार ये दिक्कत हो रही है, मैं अगर इनके बिहाफ पे लिटिगेशन फाइल करता हूं तो जरूरी नहीं कि मुझे जाना पड़ेगा कोर्ट में, मैं एक लेटर सेंड कर सकता हूं, एक टेलीग्राम सेंड कर सकता हूं सुप्रीम कोर्ट को या हाई कोर्ट को, और समस्या बता सकता हूं, फिर उसके आगे सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट खुद संभाल लेंगे चीजें। तो ये इस तरह से क्या है, जस्टिस को और एसेसिबल बनाया गया, ठीक है। अब देखो क्या इसके एडवांटेजेस समझो। एडवांटेजेस क्या है, तो इसने बहुत सारे ऐसे सेक्शन के लोगों को मदद करी है जो अगर जिनके बिहाफ पे आवाज नहीं उठाई जाती तो शायद वो ऊपर नहीं उठ पाते, शायद अपनी परेशानी से बाहर नहीं आते। तो जैसे helping in rescuing bonded labours, क्या होता है, बहुत सारे बॉन्डेड लेबर्स प्लांटेशन फील्ड्स में, बहुत सारी इंडस्ट्रीज में बंधुआ मजदूर चलते थे। बंधुआ मजदूर क्या है कि एक बार लेबर्स को ले आए, बहुत कम पैसों में काम करवा रहे हैं, घर नहीं जाने दे रहे उन्हें वापस, परेशान किया जा रहा है, प्रताड़ित किया जा रहा है। तो इस तरह से क्या है, helping in rescuing bonded labour में यह बताया गया है कि जो बॉन्डेड लेबर से उन्हें छुड़ाने के लिए क्या किया गया, पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन। किसी ऑर्गेनाइजेशन ने, किसी इंडिविजुअल ने, किसी लॉयर ने डाल दी पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन, तो अब कोर्ट उनके बिहाफ पे क्या दे रही है, जजमेंट दे रही है। फायदा हुआ। Securing the securing the release of prisoners in Bihar who had been kept in jail even after their punishment term was completed. ठीक है, ये एक बहुत लैंडमार्क अचीवमेंट रहा है पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन का कि बिहार में बहुत सारे ऐसे प्रिजनर्स थे जिन्हें जिन्हें क्या है, prisoners, release of prisoners in Bihar who had been kept in jail even after their punishment term was completed. बहुत सारे ऐसे प्रिजनर्स थे जिन्हें छोड़ा नहीं जा रहा था, ठीक है, जेल में रखा था बिहार में। क्यों? क्योंकि उनकी मतलब उनका टर्म पीरियड पूरा हो गया था, फिर भी उन्हें बाहर नहीं निकाला जा रहा था। तो अब क्या हो रहा है, देखो वो तो जेल में है, उतना नॉलेज नहीं है उन्हें, पैसा नहीं है उतना, तो उनके बिहाफ पे क्या होता है कि ऑर्गेनाइजेशंस ने, एनजीओ वगैरह ने फाइल किए केसेस, पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन, और उन्हें छुड़ाया गया। तो इस तरह से क्या है एडवांटेजेस देखो पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन की, कि पब्लिक इंटरेस्ट में कितना कुछ अच्छा किया जा रहा है। ठीक है, आगे क्या होता है, mid day meal schemes in school, ये भी एक ये लैंडमार्क चीज है, इसे हम इन डिटेल पढ़ते हैं। देखो क्या होता है, तो मिड डे मील क्या होता है, आप लोग गए हो क्या, आप लोगों के स्कूल में तो चलो खैर आप आ, घर से खाना ले जाते हैं, बाकी जैसे गवर्नमेंट स्कूल है, ठीक है, गवर्नमेंट स्कूल में क्या होता है, पढ़ने जाओ, पढ़ने जाओगे वहां खाना भी मिलेगा दोपहर में, ठीक है, तो जो लंच रहता है तो स्कूल में लंच दिया जाता है मिड डे मील में, मध्यान्ह भोजन जो रहता है। अब कैसे आई तो ये मिड डे मील की जो पॉलिसी है वो कैसे आई, उसके पीछे की हिस्ट्री समझो। देखो तो यहाँ कुछ फोटोग्राफ्स है, फोटोग्राफ्स के थ्रू समझाने की कोशिश करिए, वो भी मैं आपको समझाता हूँ, ठीक है, रिलेट दी स्टोरी। अब क्या होता है कि किसी ने देखा, ठीक, किसी ने एक ऑर्गेनाइजेशन है तो उसने एक एनजीओ है, उसने देखा कि क्या हो रहा है कि हमारे देश में, हमारे देश में क्या हो रहा है कि कहीं लोग भूखे मर जा रहे हैं, अकाल है कहीं कहीं मतलब खाने को ही नहीं है, और कहीं पे गवर्नमेंट की जो ग्रेनरीज है वो भरी पड़ी है, भरी पड़ी है मतलब उसमें ग्रेन्स हर साल खराब हो जा रहा है, ग्रेन्स क्या हो जा रहे हैं, सड़ जा रहे हैं, उसमें वो वेस्ट जा रहा है, लेकिन वहीं पे हमारे देश में लोग भूखे मर जा रहे हैं, लोग अकाल वाली स्थिति में जी रहे हैं। तो अब क्या हो गया, ये तो एक तरह से हम देखते हैं वेस्टेज ऑफ रिसोर्सेज है कि ये जो खराब हो रहा है, सड़ रहा है अनाज, इसे आप उन्हें खिला देते तो वो किसी की डेथ तो नहीं होती ना। तो इस तरह से जब ये लोगों ने ऑब्जर्व किया तो एनजीओ ने क्या किया, एक पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन डाली सुप्रीम कोर्ट में, ठीक है, पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन डाली गई, ठीक है, तमिलनाडु कोर्ट से वैसे स्टार्ट होती है ये चीजें। तो एक पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन के बाद में क्या तय किया जाता है, तो तमिलनाडु गवर्नमेंट जो है वो डायरेक्शन देती है, किसे वो डायरेक्शन देती है, पहले तमिलनाडु गवर्नमेंट को, क्या कि वहां पे ये ऑब्जर्व किया जाता है कि ये जो आ, क्या कह सकते हैं कि स्कूल्स हैं, स्कूल्स में क्या किया जाए, बच्चों को इस तरह से दोपहर का खाना जो है वो इस एक्सेसिव ग्रेन जो है आपके पास में, या फिर गवर्नमेंट के पास बहुत ग्रेन है, तो उस ग्रेन से गवर्नमेंट क्या करेगी, बच्चों को लंच प्रोवाइड करेगी, ठीक है। अब जब बच्चों को लंच मिलना स्टार्ट हुआ, बच्चों को लंच मिलना स्टार्ट हुआ तो उसके एडवांटेजेस क्या है पता है? आप सेवंथ क्लास में पढ़ के आए इस चीज को। इसके एडवांटेजेस क्या निकल के आए सामने कि हमारे स्कूल का लिटरेसी रेट बढ़ गया एक तो ये बहुत अच्छी बात हो गई, ठीक है। उसके बाद में दूसरी चीज क्या है कि बच्चों की हेल्थ कंडीशन इंप्रूव होने लगी, तो जो माल न्यूट्रिशन से सफर करते थे बच्चे वो अब ठीक हो गए, ठीक है। तो ये सारे एडवांटेजेस हुए किस चीज के, ये सारे एडवांटेज हुए मिड डे मील स्कीम के। अब देखो क्या है, तो यहाँ पे राइट टू लाइफ क्या था, एक फंडामेंटल राइट हुआ करता था हमें, जीने का अधिकार है। लोगों ने बोला कि यार हमारे पास पैसे नहीं, हम जी नहीं पा रहे, हम मर जा रहे हैं भूख के कारण। तो आर्टिकल 21 जो है राइट टू लाइफ बताता है, ये हमारा वायलेट हो रहा है, ठीक है। अब क्या है, राइट टू लाइफ में कोर्ट जो है, Judiciary जो है, तो वो जजमेंट देती है कि जीने का मतलब ये नहीं कि सिर्फ तुम पैदा हो गए तो तुम्हारी कोई हत्या नहीं करेगा, जीने का मतलब ये है कि तुम्हें दो टाइम का खाना मिले, रिस्पेक्ट मिले, सेफ इन्वायरमेंट मिले, ये सारी चीजें राइट टू लाइफ में आती है ना। तो उन चीजों को ध्यान में रखते हुए क्या होता है कि जैसे राइट टू फूड को भी इनकॉर्पोरेट किया गया, और राइट टू फूड के अंदर जो बच्चे हैं जो स्कूल्स आ रहे हैं और उनके पास अगर खाने को नहीं है स्कूल में तो उन्हें क्या दिया जाए, गवर्नमेंट के द्वारा खाना दिया जाए। तो इस तरह से आप देखोगे कि पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन के थ्रू ये मिड डे मील स्कीम्स कहां गई, स्कूल में इंप्लीमेंट करवाई गई है। तो इसका ऑन ग्राउंड अगर आप देखोगे कि प्रैक्टिकल बेनिफिट्स कितने हैं, तो कितने सारे प्रैक्टिकल बेनिफिट्स हमारे सामने निकल के आए। आगे देखते हैं आगे क्या है। तो another issue that affects the common person access to justice, ठीक है। अब देखो हमने ये देखा कि कॉमन पर्सन जो एक, उसके पास पैसे की कमी है, टाइम की कमी है, उसके पास नॉलेज नहीं है, ठीक है। आ, दूसरी चीज क्या है कि उसके लिए पॉसिबल नहीं है कि वो अपना काम धंधा छोड़ के कोर्ट में जा सके, तो गवर्नमेंट ने पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन लिया है, ठीक है। मतलब Judiciary ने ही ये मैकेनिज्म एक इवॉल्व कर लिया कि हाँ पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन जैसी चीज होने वाली है। अब क्या है अगला इशू एक और जो निकल के आता है, another issue that affects the common person access to justice is long number of years that courts take to hear cases, ठीक है। अब इसमें कोर्ट भी कुछ नहीं कर सकता है। पहली बात तो क्या, हमारी कंट्री में पॉपुलेशन इतनी ज्यादा है, इतने सारे केसेस होते हैं, इतने सारे केसेस होते हैं, इतने सारे लोग परेशान होते हैं, और उस कारण से क्या है कि बहुत सारे विवाद जब होते हैं, बहुत सारे केसेस गवर्नमेंट के सामने जाते हैं, और हमारा Judiciary का जो कह सकते हैं कि सेटअप है तो वो उतना बड़ा नहीं है, बड़ा इन द सेंस इतने इतने सारे ज्यादा जजेस नहीं है, ज्यादा जजेस की नंबर बढ़ना चाहिए, उसका एक सोल्यूशन ये हो सकता है। लेकिन अल्टीमेटली होता क्या है कि कुछ जजेस इतने सारी प्रॉब्लम्स तो प्रेशर क्रिएट होता है किसके ऊपर, Judiciary के ऊपर, और जिसके चलते क्या होता है कि long number of years that court takes to hear a case, ठीक है। अब केसेस को रिजॉल्व करने में बहुत ज्यादा समय लग जाता है, ठीक है। किसी ने आज कुछ गलत हुआ किसी के साथ में तो वो पता लग रहा है उसको 30 साल 40 साल वो इंसान ही चले गया, उसके बाद में उसकी बारी आ रही है कोर्ट में। तो ये लंबे लंबे क्या होते हैं, जजमेंट में बहुत ज्यादा टाइम लगता था, और इसी कारण से कोर्ट है क्या है, justice delayed is justice denied, ठीक है। मतलब आप अगर न्याय को देरी से दे रहे हो तो न्याय देने से मतलब ही नहीं है कुछ, स्टार्टिंग में मैंने अभी बताया। तो ये एक प्रॉब्लम है, ठीक है। किसमें, does everyone have access to courts, तो कोर्ट्स तो चले भी जाएंगे लेकिन उन्हें जस्टिस नहीं मिल पाएगा, वही चले जाएंगे जमीन पे से, ठीक है। जिस इंसान ने कोर्ट में अप्रोच किया है वो इंसान ही यहां नहीं रहेगा, वो चले जाएगा, लेकिन उसका केस, केस सॉल्व नहीं होता है। जब इस तरह की समस्याएं निकल के आई तो इन समस्याओं का समाधान क्या निकलेगा, इन सम, इन समस्याओं का समाधान ये है कि हमें Judiciary को और एफिशिएंट बनाना चाहिए, ये सारी चीजें, ठीक है। जैसे कि एग्जाम्पल हाशिमपुरा मैसेकर का दिया गया है कि यहाँ पे यहाँ पे एक बार क्या होता है, मतलब कुछ आर्म्ड फोर्सेस ने मैसेकर कहा जाता है इसे, मैसेकर क्यों कहा जाता है, मतलब नरसंहार, ला, लार्ज स्केल पे लोगों की हत्या हो जाना। तो मेरठ उत्तर प्रदेश में केस हुआ था एक बार, ठीक है, शायद 1987 या 1989 में। तो उस टाइम पे क्या हुआ, बहुत सारे लोगों को पुलिस ने मार दिया था, ठीक है, रॉयट्स वगैरह दंगे हुए थे, तो मुस्लिम जो इंडिविजुअल्स थे उनकी डेथ हो गई थी। अब क्या होता है, तो तब जो इंसिडेंस हुआ वो बहुत लंबे समय तक चलता रहा, चलता रहा, जस्टिस ही नहीं आया। तो फिर ये ऐसा कहा गया कि ऐसी Judiciary होने से मतलब भी क्या है जो इतना डिले कर रही है जजमेंट्स देने में। तो ये सारी समस्याएं देखने को मिली वहां पे, ठीक है। However, in spite of this, there is no denying that the judiciary has played a crucial role in democratic India. देखो अब जैसी भी है हमारी अपनी Judiciary है, ठीक है, और जैसी भी है Judiciary काम तो कर रही है, ठीक। तो उस सेंस में क्या है, मतलब हमने देखा कि ड्रॉबैक्स है। देखो परफेक्ट कोई सा इंस्टीट्यूशन नहीं होता, कोई सी कंट्री नहीं होती, कोई सा सिस्टम नहीं होता, कोई इंसान भी नहीं होता है। क्या होता है कि आप कितना स्ट्राइव कर रहे हो परफेक्शन के लिए, आप कितनी कोशिश कर रहे हो परफेक्ट बनने की, आप कितना एफर्ट्स लगा रहे हो। तो वहां पे हम अगर देखें तो despite there is no denying that judiciary has played a crucial role in democratic India, ठीक है। तो Judiciary एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल भी प्ले करती है, लेकिन जब बात होती है डेमोक्रेटिक इंडिया की, डेमोक्रेसी को मजबूत बनाए रखने में Judiciary ने एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है। Serving as a check on powers of executive and legislature. अगर मान लो Judiciary नहीं होती तो एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेचर की पावर पे कौन चेक लगाता, ठीक है, फिर तो परेशानी और बढ़ जाती कि एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेचर लोगों को एक्सप्लॉइट करने लगते हैं। तो जो बैलेंस ऑफ पावर की बात करते हैं वो बैलेंस ऑफ पावर Judiciary ने बनाए के रखा है, ठीक है। Legislature as well as protecting the fundamental rights of citizens. और एक चीज तो मानना पड़ेगी कि लोगों के फंडामेंटल राइट की जब बात आती है तो Judiciary मजबूत खड़ी रहती है। तो इस सेंस में Judiciary के ये अचीवमेंट्स भी हैं। फाइन, ये सारा सब कुछ डिस्कस किया हमने। Does everyone has access to the court. अब आप बोलोगे सर एक बीच में टॉपिक छूट गया। जी हाँ, तो वो जो टॉपिक है उसे हम ओल्गा तेलिस वाले केस के साथ में पढ़ेंगे, बड़ा मजा आने वाला है, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम उसे कवर करने वाले हैं। क्लियर? आई होप यहां तक चीजें समझ में आई है। किसी प्रकार के डाउट हैं तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Olga Tellis versus Bombay Municipal Corporation वाले टॉपिक को। अभी तक हमने क्या पढ़ा? अभी तक हमने देखा, समझा चीजों को कि किस तरह से Judiciary जो है, हमारा जो जुडिशियल सिस्टम है वो बना हुआ है, क्या क्या मतलब कैसा स्ट्रक्चर है उसका, ठीक है, अलग अलग ब्रांचेस होती हैं। फिर उसके बाद में लास्ट वीडियो में हमने एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस किया था कि does everyone have equal access to court, ठीक है, क्या हर इंसान की इक्वल एक्सेस है कोर्ट तक, कि क्या हर इंसान पहुंच सकता है कोर्ट तक? तो हाँ भी और ना भी। क्या कहना चाह रहे हैं हाँ भी और ना भी से? तो हाँ इंसान तो जा सकता है, मतलब कोर्ट तो हर इंसान को आ, मतलब हर इंडिविजुअल को, हर सिटीजन को इक्वल फ्रंट पे जस्टिस प्रोवाइड करेगा, ठीक है, चाहे वो कोई भी हो। लेकिन प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स होती है बहुत ज्यादा, पैसे की कमी, टाइम की कमी, ठीक है, नॉलेज की कमी। तो हर इंसान क्या अब इस इन सारी कमियों के साथ में जस्टिस को पा सकता है, तो एक बड़ा सा ना लिख सकते हैं हम, ठीक है। तो इस तरह से ये प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स थी। अब उन सारी प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स में एक और प्रॉब्लम है, ठीक है, जो एक केस के थ्रू हम पढ़ेंगे, समझेंगे, ठीक है, और ये लास्ट टॉपिक भी है आपके चैप्टर का। फाइन, तो देखो क्या है यहाँ पे, there are also court judgments that people believe work against the best interest of common person. क्या होता है कि कुछ जजमेंट्स, किसकी जजमेंट, कोर्ट ही जजमेंट देगा, आप और मेरी जजमेंट से क्या होता है, तो कुछ जजमेंट कोर्ट्स की ऐसी भी हुई है जो कॉमन पर्सन के इंटरेस्ट के अगेंस्ट में गई है। अब आप बोलोगे सर ये तो डेजावू हो गया है, कुछ पढ़ा पढ़ा सा लग रहा है। जी हाँ, आपने अगर देखा होगा तो अनपॉपुलर, कंट्रोवर्शियल और अनपॉपुलर लॉज जो थे, तो उसी तरह से कभी-कभी क्या होता है कि हमारा इंटीग्रेटेड नेचर है Judiciary का, बताया था मैंने इसी चैप्टर में आगे। तो इंटीग्रेटेड नेचर होने के कारण क्या है कि जो जजमेंट आपने, आपके डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने दिया आप उसे चैलेंज कर सकते हो हाई कोर्ट में, हाई कोर्ट के जजमेंट को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर सकते हो। लेकिन तीनों के जजमेंट जो है तो वो क्या है, एक मतलब जो हायर कोर्ट्स हैं तो उनके जजमेंट प्रिवेल करेंगे, मतलब डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के ऊपर हाई कोर्ट का और हाई कोर्ट के ऊपर सुप्रीम कोर्ट का, ठीक है, और हमारे Judiciary इंटीग्रेटेड है। अब कभी-कभी क्या होता है कि हाई कोर्ट कुछ बोलता है, सुप्रीम कोर्ट कुछ बोलता है, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट कुछ बोलता है, तो इस कारण से क्या होता है कि कॉमन जो सिटीजन उनके लिए प्रॉब्लम भी क्रिएट हो जाती है। उसका एक एग्जांपल है Olga Tellis versus Bombay municipal corporation का, ठीक है। ये केस को समझिए, केस की मैं आपको एक आउटलाइन बता देता हूं। क्या होता है, बॉम्बे म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन डिसीजन देती है कि जो फुटपाथ है, पावमेंट जो है, तो वहां पे जो भी स्लम ड्वेलर्स हैं या फिर जो लोग रह रहे हैं उन्हें वहां से हटाया जाए, इविक्ट किया जाए, उन्हें वहां से हटा के कहीं और आ, मतलब कहीं और बैठाया जाए भी नहीं, बस उन्हें वहां से अपने वो जो फुटपाथ पे घर बना के रखे उन्हें वो खाली करना होगा। ये कोर्ट ने जजमेंट दे दिया। तो क्या होता है कि judgment on eviction of slum dwellers, तो जो स्लम ड्वेलर्स थे, ठीक है, जो जो कि झोपड़ियों में घूमते रहते थे, घूमते रहते थे इन द सेंस कि कभी इस फुटपाथ पे यहाँ पे सामान बेचा उन्होंने कुछ, ठीक है, कभी आगे चले गए, तो इस तरह से जो स्लम स्लम ड्वेलर्स होते थे उन्हें हटने के लिए कह दिया, कोर्ट ने कह दिया। अब देखो क्या होता है, तो the same time some judgments try to protect the livelihood of slum dwellers. अब क्या होता है कि जब ये लोकल लेवल पे जो कोर्ट्स ऐसी जजमेंट दे देते हैं तो लोग हायर लेवल पे जाते हैं, सुप्रीम कोर्ट में जाते हैं कि हमारा फंडामेंटल राइट है क्या कि हमें जीने का अधिकार हो। लेकिन अब क्या हो रहा है कि Judiciary जो है तो एक तरफ से हमें भगा रही है, फिर जब दूसरी Judiciary के पास में गए तो दूसरी Judiciary ने प्रोटेक्शन दिया, मतलब सुप्रीम कोर्ट उन्हें कैसे प्रोटेक्शन देता है, तो ये Olga Tellis versus Bombay municipal corporation का केस से समझो, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट क्या कहता है, right to livelihood as a part of right to life, ठीक। सुप्रीम कोर्ट बताता है कि राइट टू लाइवलीहुड जो है, आपका जो जीने का अधिकार है, ठीक है, वो as a part of right, मतलब जीने का अधिकार जो है तो उसमें आपका एक अधिकार ये भी कि आप सही तरह से जी सको, ठीक है, आपके पास काम और रहने की जगह हो, ठीक, लिविंग स्पेस होना चाहिए एक। अब क्या होता है, सुप्रीम कोर्ट ये बताता है, ठीक, Olga Tellis versus Bombay municipal corporation case में, कि जो स्लम डेवलर्स हैं तो सम स्लम डेवलर्स को क्या प्रॉब्लम फेस करना पड़ती है कि पहली बात तो इकोनॉमिकली साउंड नहीं है, पैसा नहीं है। दूसरा क्या है कि वो शहर को साफ करने में सारी चीजों में इनमें लगे हुए हैं, ठीक है, और अब उनके पास रहने की जगह नहीं है तो कहां जाएंगे, उन्हें शहर भी संभालना एक तरह से देखा जाए तो they are nursing the city, ठीक है। तो उस सेंस में क्या है, उस सेंस में सुप्रीम कोर्ट जजमेंट देता है कि उन्हें जीने का अधिकार तो है, ये तो मतलब यूनिवर्सली एक्सेप्टेड राइट हो गया, राइट टू लाइफ। अब राइट टू लाइफ में सिर्फ ये नहीं है कि मियर एनिमल एग्जिस्टेंस की तरह आप जीते रहो बस, कि जानवरों की तरह जी तो जानवर भी रहे, तो आप ऐसा नहीं कि बस जीने का अधिकार है तो आपका मर्डर कोई नहीं करेगा, मर्डर करेगा तो हम आपकी, आपके फेवर में आपके फंडामेंटल राइट वॉलेट होने का जजमेंट सुना देंगे बस। लेकिन आपको जब जीने का अधिकार दिया है तो उसमें आपको सारी चीजें होना चाहिए, ठीक है। Life means something more than merely animal existence, ये एक बहुत अपने आप में एक बहुत गहरा स्टेटमेंट है। क्या, life means something more than merely animal existence, सिर्फ जानवर की तरह जीने का मतलब लाइफ नहीं होता है, उससे कुछ ज्यादा होता है। क्या होता है कि खाना हो, ठीक है, आपका डेवलपमेंट हो, ठीक है, आपको एक सेफ एनवायरनमेंट मिले, रहने के लिए घर हो, ये सारी चीजें। अब इसीलिए आप देखते होंगे ना कि गवर्नमेंट की जो पॉलिसीज आती है तो वो सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट से कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा जुड़ी हुई होती है। कैसे? अब प्रधानमंत्री आवास योजना आई है तो गवर्नमेंट क्यों लोगों को घर बना बना के दे रही है? क्योंकि ये गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी की लोगों के फंडामेंटल राइट्स हैं कि राइट टू लाइफ। अब जीने के लिए उन्हें घर भी चाहिए रहेगा ना, तो गवर्नमेंट सपोर्ट करती है इस तरह से। तो एक सुप्रीम कोर्ट जजमेंट देती है right to livelihood as a part of right to life, जिसमें क्या बोलती है, life means something more than mere animal existence, ठीक है, and the eviction of person from pavement और slum will inevitably lead to the deprivation of his means of livelihood. वो उनका जी मतलब आ, देखो अब ऐसा तो नहीं है कि उन्हें आप पावमेंट से फुटपाथ से हटा दोगे तो वो जाके कहीं किसी मल्टी में बहुत आलिशान फ्लैट ले लेंगे, नहीं रह सकते ना। तो उनका राइट टू लाइवलीहुड क्या है, उनका जी, जीवन यापन का तरीका क्या है कि उनके पास पैसा नहीं है इसीलिए तो वो पावमेंट पे फुटपाथ पर रह के जीवन जी रहे हैं अपना। ये तो गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि गवर्नमेंट उन्हें व्यवस्थित तरह से क्या करके दे, अकोमोडेशन दे, ठीक है। तो ये राइट टू लाइफ में आता है। और ये Olga Tellis versus Bombay municipal corporation का पूरा केस था, जिसका मैंने क्रक्स आपकी जो बुक है एट्थ क्लास की Civics की बुक, उस हिसाब से मैंने आपको समझाया। आई होप चीजें समझ में आई है। चैप्टर यहाँ पे खत्म होता है। किसी प्रकार के डाउट है तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.